Hi everyone, once again welcome to Nesark Tech. Video को स्टार्ट करने से पहले हम आपको बता देते हैं आज के इस Video में आप किस टाइप का वेबसाइट बनाना सीखने वाले हैं। आज के इस Video में जो हम वेबसाइट बनाएंगे उसमें हम पूरा Elementor का यूज करने वाले हैं। Elementor बेस्ड वेबसाइट बनेगा और आपको हम दिखाएंगे जो कि कैसे आप पूरा स्टेप बाय स्टेप एक वेबसाइट को कैसे डिजाइन कर सकते हैं, एक अच्छा वेबसाइट कैसे बना सकते हैं और उससे आप अगर आप इनकम जनरेट करना चाह रहे हैं तो वो भी कर सकते हैं, अपने क्लाइंट के लिए बना सकते हैं या फिर अपने लिए अगर आप वेबसाइट बनाना चाह रहे हैं अपने बिजनेस के लिए तो भी आप बना सकते हैं। तो आप Video के अंत तक बने रहिए। यहाँ पे हम दिखाते हैं आपको पहले कैसा वेबसाइट हम आपको बना करके दिखाने वाले हैं। तो यहाँ पे हम अपना ब्राउजर पहले ओपन कर लेते हैं और यहाँ पे हम सर्च करते हैं पासपोर्ट सर्विस प्रोवाइडर। देखिए ये एक वेबसाइट है, यहाँ पे देख सकते हैं आप ऊपर में हेडर लगा हुआ है, यहाँ पे होम पेज है, अबाउट अस पेज है, कॉन्टैक्ट अस पेज है, पेमेंट का पेज है और यहाँ पे जो है ये सारा डिटेल्स यहाँ पे मेंशन है। यहाँ पे कितना अच्छा बटन लगा हुआ है और यहाँ पे चैट का भी व्हाट्सएप चैट का ऑप्शन आपको शो कर रहा है। नीचे आएंगे आप तो यहाँ पे Services का सेक्शन आपको दिख रहा होगा। तो ये सारे जो है कैसे डिजाइन करेंगे, किस तरीके से आप करेंगे और ये सारा कुछ आज के इस Video में आप देखेंगे। ये देखिए कितना अच्छा ये इधर से स्लाइड होकर के इस तरफ आ रहा है और यहाँ पे देखिए ये काउंटडाउन लगा हुआ है। तो यहाँ पे नीचे आएंगे आप, यहाँ पे फ्रिक्वेंटली आस्क क्वेश्चन भी लगा हुआ है, इस पर आप क्लिक करेंगे तो देखिए इस तरीके से यहाँ जो है आंसर भी शो करता है। तो आज के इस Video में ये पूरा स्टेप बाय स्टेप आप देखेंगे तो कि इस तरह का वेबसाइट जो है आप कैसे डिजाइन कर सकते हैं। और यहाँ पे आप नीचे आएंगे तो यहाँ ब्लॉग का भी आपको सेक्शन दिखता है, यहाँ पे क्लिक करके आप रीड मोड पे जाएंगे तो यहाँ पे ब्लॉग भी आपको दिखेगा, जो कुछ आप ब्लॉग पोस्ट करना चाह रहे हैं वो आपको शो करेगा। तो इस तरह का वेबसाइट जो आप कैसे बनाएंगे आज के इस Video में आप देखने वाले हैं। तो Video के अंत तक बने रहिए। इस Video को बनाने का मेरा मकसद ये है कि हम आपको Elementor का यूज करना आपको सिखाने वाले हैं, जो आप Elementor को यूज करके कैसे इस वेबसाइट को आप डिजाइन कर पाएंगे। मेरा इस Video बनाने का मकसद ये है। और साथ में अगर आप अपने लिए वेबसाइट बनाना चाह रहे हैं तो वो भी बना सकते हैं और अपने क्लाइंट के लिए बनाना चाह रहे हैं तो क्लाइंट के लिए भी बना सकते हैं और अच्छा खासा आप इनकम जनरेट कर सकते हैं। तो आप Video के अंत तक बने रहिए और साथ में आप इस Video को फॉलो कीजिएगा, तभी आप सीख पाएंगे। सिर्फ Video देख लेने से आप नहीं सीख पाएंगे, आप साथ में फॉलो कीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे हम सबसे पहले जो है अपना nesarkmart dot com हमारा जो डोमेन है ये हम ओपन कर लेते हैं। देखिए यहाँ पे ये जो है nesarkmart dot com ये हमारा डोमेन है जो यहाँ पे ओपन हो चुका है। यहाँ पे देखिए ये हमारा वेबसाइट जो है nesarkmart dot com ये ओपन है। इसमें आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे एक डमी थीम इंस्टॉल है वर्डप्रेस का, इसलिए ऐसा दिख रहा है। तो इसी में हम आपको दिखाने वाले हैं कि पूरा आप स्टेप बाय स्टेप कैसे इस तरह का वेबसाइट आप डिजाइन कर पाएंगे। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। इसका जो है डैशबोर्ड है ये हम पहले लॉगिन कर लेते हैं। यहाँ पे क्रेडेंशियल डाल करके जो है इसको लॉगिन कर लेते हैं हम अपने डैशबोर्ड को। देखिए यहाँ पे जो है हमारा वर्डप्रेस का डैशबोर्ड ओपन हो चुका है। अब हम क्या करने वाले हैं, इस तरह का वेबसाइट डिजाइन करने के लिए हमको क्या करना है, यहाँ पे एक थीम हम यूज करेंगे जो कि एक आस्ट्रा का थीम होता है। आस्ट्रा का थीम इंस्टॉल करना हम आपको पहले भी Video बना करके बता चुके हैं, बट इसमें हम स्टेप बाय स्टेप बताएंगे आपको। तो यहाँ भी हम आपको दिखाने वाले हैं कि आस्ट्रा का थीम आप कैसे इंस्टॉल करेंगे। तो चलिए यहाँ पे हम चलते हैं। यहाँ पे आपको अपीयरेंस वाले सेक्शन में एक थीम का सेक्शन मिलेगा, इस पर क्लिक कर देना है। थीम वाले सेक्शन पे क्लिक करके और यहाँ पे आप आएंगे और ऐड न्यू का आपको एक ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ सर्च थीम में आपको सर्च करना है आस्ट्रा। यहाँ पे आप आस्ट्रा सर्च करेंगे तो यहाँ पे जो है ये थीम आपको शो करेगा आस्ट्रा का, इसको आपको इंस्टॉल कर लेना है। यहाँ पे आपको सेम प्रोसेस को फॉलो करना है। आप इस Video को पूरा फॉलो कीजिए तभी आप सीख सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए हमारा थीम जो है वो इंस्टॉल हो रहा है और इंस्टॉल होने के बाद इस थीम को हम क्या करेंगे, एक्टिवेट भी कर लेंगे। अभी ये इंस्टॉल हो रहा है, इंस्टॉल होने में थोड़ा सा टाइम लगता है तो आपको वेट करना होगा और ये थीम इंस्टॉल हो जाएगा। एक्चुअली ये जो है ये website actually passport service provider से रिलेटेड वेबसाइट है, पासपोर्ट का सर्विस प्रोवाइड करते हैं, उनका वेबसाइट है। बट ऐसा नहीं है आपको सिर्फ पासपोर्ट सर्विस का अगर आप बिजनेस है तभी इस वेबसाइट को बना सकते हैं, आप कंटेंट अपने हिसाब से रख सकते हैं इस वेबसाइट में। तो बस डिज़ाइन हम दिखाने वाले हैं, इस टाइप का डिज़ाइन हम दिखाएंगे और इसी कंटेंट को हम आपको कॉपी पेस्ट करके भी उधर दिखाएंगे। तो आप अपने हिसाब से कंटेंट जो है वो रख सकते हैं, बट एक डिज़ाइन हम दिखाना चाह रहे हैं तो इस तरह का डिज़ाइन जो है वो हम दिखाएंगे आपको करके Elementor के हेल्प से। और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या है, हमारा जो आस्ट्रा का थीम है वो इंस्टॉल हो गया है, तो हम इसे एक्टिवेट कर रहे हैं। देखिए यहाँ पे हमारा आस्ट्रा का थीम एक्टिवेट हो चुका है। इसको जो हम एक बार न्यू टैब में ओपन कर लेते हैं अपने वेबसाइट को। देखिए हमारा जो है न्यू टैब में वेबसाइट ओपन हो चुका है और आप देख पा रहे होंगे जो पहले आपको डिफ़ॉल्ट थीम शो कर रहा था वो यहाँ पे चेंज हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, नेक्स्ट इसमें आएंगे और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो है thanks for installing Astra show कर रहा है। यहाँ पे जो है स्टार्टर टेम्पलेट यहाँ पे अब शो कर रहा होगा, इस पर हम गेट स्टार्टेड पे क्लिक करेंगे यहाँ पे। और यहाँ से क्या होगा, स्टार्टर टेम्पलेट जो है ये एक प्लगइन होता है आस्ट्रा की तरफ से, वो यहाँ पे इंस्टॉल होगा और उसको एक्टिवेट यहाँ पे कर लेना है। ये एक्टिवेट ऑटोमेटिक हो जाएगा यहाँ से। अगर आपको उस तरह का जो है वो thank you का जो लिंक था वो आपको नहीं मिलता है तो आप जो है प्लगइन वाले सेक्शन में जा कर के वो स्टार्टर टेम्पलेट का प्लगइन जो है वो आप मैनुअली भी इंस्टॉल कर सकते हैं, उसमें कोई भी दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पे हम नीचे आएंगे और यहाँ पे देखिए बिल्ड your website now पे यहाँ पे हम क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम सेलेक्ट करेंगे Elementor, क्योंकि हम Elementor बेस्ड यहाँ पे थीम हम यूज करने वाले हैं। यहाँ पे हम सेलेक्ट कर लेते हैं Elementor. यहाँ पे Elementor सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे जो भी थीम होगा वो सारा यहाँ पे शो करने लगेगा। ये थोड़ा सा लोड होने में टाइम लगता है, यहाँ पे लोड होने में टाइम लगता है, तो यहाँ पे थोड़ा एक बार हम रिफ्रेश कर लेते हैं इसको। देखिए रिफ्रेश करने के बाद जो है यहाँ पे जो भी थीम है वो सारा पेड थीम और अनपेड थीम जो भी है फ्री वाले और पेड वाले सारे यहाँ पे आपको शो करेगा। तो यहाँ पे काफ़ी सारे आपको टेम्पलेट मिल जाते हैं आस्ट्रा के अंदर। किसी भी टाइप का आप वेबसाइट बनाना चाह रहे हैं तो यहाँ पे आपको थीम मिलेगा। जैसे कि यहाँ देखिए प्लांट शॉप का है, अलग अलग जो है यहाँ रेस्टोरेंट टाइप का कुछ आप बनाना चाह रहे हैं वेबसाइट, तो उसका जो है आप यहाँ पे थीम जो है वो इंस्टॉल करके आप उसको कस्टमाइज कर सकते हैं अपने रिक्वायरमेंट के अनुसार। तो यहाँ पे जो हम थीम यूज करने वाले हैं वो हम यूज करेंगे एक डिजिटल करके एक थीम आता है, उसको हम यूज करने वाले हैं। तो यहाँ पे हम सर्च कर लेते हैं। यहाँ पे देखिए हम डिजिटल सर्च किए तो यहाँ पे जो है डिजिटल एजेंसी करके एक यहाँ पे हमको थीम शो कर रहा है। इस पर हम क्लिक करेंगे और इसको जो है हम इंस्टॉल कर लेंगे। इस पर जैसे हम क्लिक किए और यहाँ पे देखिए इस तरह का जो है ये थीम आपको शो कर रहा है। और यहाँ देखिए यहाँ पे स्किप एंड कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे देखिए यहाँ पे अगर डिफ़ॉल्ट फॉन्ट है या फिर फॉन्ट कलर है वो सारा आप यहाँ पे अभी डिफ़ॉल्ट ही रहने देंगे और यहाँ पे कंटिन्यू पे हम क्लिक करेंगे। यहाँ पे जो है नेम डाल देना है, तो यहाँ पे हम कुछ भी नेम डाल देते हैं। और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या करेंगे हम ईमेल आईडी डाल देंगे। तो ईमेल आईडी डाल देंगे, यहाँ पे I am, यहाँ पे बिगिनर सेलेक्ट कर लेंगे या इंटरमीडिएट जो भी आप सेलेक्ट करना चाह रहे हैं वो सेलेक्ट कर लेंगे। और यहाँ पे I am building website for, यहाँ पे है माई सेल्फ या क्लाइंट या कंपनी जो भी है वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। और सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे देखिए ये सारा जो है एडवांस ऑप्शन में ये सारा सेलेक्टेड ही आप रहने देंगे। और यहाँ पे जो है submit and build my website पे क्लिक करेंगे। और यहाँ पे क्या होगा, आपका जो थीम होगा वो एक्चुअली इंस्टॉल होना स्टार्ट हो जाता है। जो भी उसका डमी कंटेंट होता है वो सारा ऑटोमेटिक इंपोर्ट हो जाता है। तो अभी जो आप देख पा रहे होंगे अभी कुछ इस टाइप का शो कर रहा है। जैसे ही ये इंपोर्ट हो जाता है तो फिर हम आपको इसको रिफ्रेश करके दिखाएंगे जो कैसा दिख रहा है। उसके बाद फिर हम कस्टमाइजेशन पे चलेंगे, कैसे Elementor के थ्रू कस्टमाइज करेंगे। तो यहाँ पे थोड़ा सा टाइम लगता है, ये भी इंस्टॉल हो रहा है। इसके साथ जो भी प्लगइन वगैरह होता है, जैसे Elementor का प्लगइन होता है, वो सारा यहाँ पे इंस्टॉल हो जाएगा। यहाँ पे थोड़ा सा ये टाइम लेगा, ये इंस्टॉल हो रहा है अभी। ये देखिए कॉन्टैक्ट अस का पेज है, इस कॉन्टैक्ट अस पे आएंगे। यहाँ पे आपको we are ready let's talk का आपको एक यहाँ पे फॉर्म मिल जाएगा, कॉन्टैक्ट अस फॉर्म। इसमें फॉर्म को जैसे फिल करेंगे तो ये फॉर्म का जो भी डाटा होता है वो ईमेल पे जाता है। यहाँ पे जो है सारा कुछ आपको मिल जाता है, location, email, contact number, social media icon सारा यहाँ मिल जाता है। यहाँ पे लोकेशन जो है वो आपको शो कर देता है मैप का। वो सारा कैसे करेंगे ये सब कुछ इस वीडियो में आप देखने वाले हैं, तो आप वीडियो को स्टेप बाय स्टेप फॉलो करते रहिएगा। यहाँ पे जो है डमी कंटेंट जो है वो सारा इंपोर्ट हो रहा है। देखिए यहाँ पे डन हो गया। ये जो है हमको यहाँ पे रीडायरेक्ट कर दिया कॉन्ग्रेचुलेसन पेज पे। यहाँ पे आने के बाद देखिए व्यू your website पे हम क्लिक करेंगे तो हमारा जो कंटेंट था, जो डमी कंटेंट होगा यहाँ पे, वो सारा इंपोर्ट हो चुका होगा। तो अभी हम इसको पहले वाले को कट कर देते हैं और ये लोड होने में थोड़ा सा टाइम लग रहा है और ये लोड हो जाएगा। देखिए ये इस टाइप का जो है वेबसाइट शो कर रहा है। यहाँ पे सारा डमी कंटेंट है, तो इसको हम अब कस्टमाइज करेंगे Elementor के हेल्प से। तो चलिए हम देखते हैं वो कैसे करेंगे। और यहाँ पे जो, यहाँ पे आने के बाद यहाँ पे हम इस पर क्लिक करेंगे, एग्जिस्ट टू डैशबोर्ड। यहाँ पे हम अपने डैशबोर्ड में आ जाएंगे। ठीक है, यहाँ पे आने के बाद यहाँ पे नीचे आप आएंगे, अपीयरेंस वाले सेक्शन में आप आएंगे। यहाँ पे जो है एक आपको थीम के नीचे कस्टमाइज का ऑप्शन मिल जाता है, इस पर आप क्लिक करेंगे। देखिए इस पर क्लिक करने के बाद जो है आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है। देखिए यहाँ आने के बाद आपको एक ऑप्शन मिल जाता है यहाँ पे हेडर बिल्डर का, इस पर आप क्लिक करेंगे। और यहाँ पे देखिए ये जो है साइट टाइटल एंड लोगो, तो इस पर हम यहाँ पे साइट टाइटल एंड लोगो पे यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। और यहाँ पे जो है कभी कोई भी लोगो नहीं लगा हुआ है, तो यहाँ पे हम लोगो लगाएंगे अभी। जैसे कि यहाँ पे एक लोगो शो कर रहा होगा, यही लोगो हम यहाँ पे आपको लगा करके दिखाने वाले हैं। तो हम सेलेक्ट लोगो पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे सेलेक्ट फाइल पे क्लिक करेंगे और हमारा लोगो जो है वो हमारे डेस्कटॉप पे कहीं सेव होगा। ये देखिए वेबसाइट डाटा के अंदर हम ये सेव कर रखे हैं। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, इसको सेलेक्ट कर लेते हैं लोगो को और ओपन पे क्लिक करेंगे और ये हमारा लोगो जो है ये यहाँ पे इंपोर्ट हो जाएगा। और इंपोर्ट होने के बाद यहाँ से हम सेलेक्ट पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्रॉप करने का यहाँ पे शो कर रहा है, बट हमको इसको क्रॉप नहीं करना है, तो स्किप क्रॉपिंग पे हम क्लिक कर रहे हैं।
देखिए अब यहाँ पे जो है हमारा लोगो यहाँ पे शो कर दिया है। अब इसको अगर हम पब्लिश करेंगे तो आप क्या देखेंगे, ये लोगो का साइज बहुत बड़ा है। अगर हम एक बार आपको हम रिफ्रेश करके भी दिखा देते हैं। देखिए यहाँ पे जैसे हम इसको रिफ्रेश करते हैं तो यहाँ पे लोगो आपको दिखेगा। देखिए यहाँ पे जो है हमारा लोगो तो शो नहीं कर रहा है, इसका रीज़न क्या है ये हम देख लेते हैं। यहाँ पे जैसे आप आएंगे तो यहाँ पे देखिए ये जो अभी लोगो लगा हुआ है हमारे साइट पे, ये एक्चुअली लोगो जो है ये हमारे साइट पे लग तो गया है, बट ये आप देख पा रहे होंगे ये जो हेडर है, हेडर इस कारण से ये शो कर रहा है। बट यहाँ पे जब आप, आप इसको रिफ्रेश करते हैं तो ये स्टिकी हेडर है, ये शो नहीं कर रहा है यहाँ पे। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, कस्टमाइज ट्रांसपेरेंट हेडर का एक ऑप्शन दिखेगा आपको, इसको हमको कस्टमाइज करना पड़ेगा। तो इस पर हम क्लिक करते हैं और क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे भी हमको लोगो डालना पड़ेगा। ये जो है ये यहाँ पे डेस्कटॉप प्लस मोबाइल सेलेक्ट रहने देंगे और यहाँ पे जो लोगो है इसको चेंज इमेज पे हम क्लिक करेंगे और यहाँ पे जो हमारा लोगो अपलोड था इसको हम सेलेक्ट कर लेते हैं और यहाँ से चूज इमेज पे हम क्लिक कर रहे हैं। चूज इमेज पे क्लिक करने के बाद जो है यहाँ पे देखिए रेटिना लोगो है। रेटिना लोगो अगर आप रखना चाह रहे हैं तो सही है, अगर नहीं रखना चाह रहे हैं तो ये तो नहीं रखना है, चलिए तो इसको हम यहाँ से हम ऑफ़ कर देंगे। ऑफ़ करने के बाद इसको हम एक बार देखिए यहाँ यहाँ पे भी लोगो का हाइट विड्थ जो है वो हम सेलेक्ट कर सकते हैं, कम ज़्यादा करना है वो आप कर सकते हैं यहाँ से। तो अभी हम इसको कम कर देते हैं। यहाँ पे देखिए 83 या 82 आप रहने देंगे। तो यहाँ पे हम पब्लिश कर रहे हैं। यहाँ पे पब्लिश करने के बाद हम एक बार आपको रिफ्रेश करके दिखा देते हैं क्या ये शो कर रहा है लोगो या नहीं। तो देखिए यहाँ पे हमारा लोगो जो है वो शो करने लगा, सेम जैसे कि इस वेबसाइट में शो कर रहा था। यहाँ पे साइज़ छोटा है कर रखे हैं हम तो, बट यहाँ भी अगर आप साइज़ छोटा करना चाह रहे हैं और भी, तो आप यहाँ से जो है मैनुअली जो है वो साइज़ यहाँ पे इंटर कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम 80 कर देते हैं और यहाँ पे पब्लिश पे हम क्लिक कर देते हैं और यहाँ पे देखिए हमारा जो लोगो होगा वो स्मॉल हो जाएगा। देखिए लोगो हमारा छोटा हो चुका है। अब क्या करेंगे हम कि लोगो तो हमारा सेट हो गया, अब ये यहाँ पे इमेज जो शो कर रहा है इस इमेज को हम चेंज करना चाह रहे हैं। जैसे कि इस वाले वेबसाइट में बैकग्राउंड में आप इमेज देख पा रहे होंगे, तो ये कैसे करेंगे तो चलिए हम देखते हैं इसको कैसे करना है। यहाँ पे हम इसको यहाँ पे क्रॉस पे क्लिक करके यहाँ से हम वापस आ जाएंगे अपने डैशबोर्ड में। डैशबोर्ड में आने के बाद देखिए यहाँ पे पेज वाले सेक्शन में आएंगे, ऑल पेज पे हम क्लिक करते हैं और यहाँ पे जो है हमारा होम पेज यहाँ पे शो करेगा। यहाँ पे होम पे एडिट विथ Elementor पे आपको क्लिक कर देना है। एडिट विथ Elementor आपको तभी शो करेगा जब आपके वर्डप्रेस डैशबोर्ड के अंदर Elementor का प्लगइन इंस्टॉल होता है, तभी ये शो करता है। तो ये आप देख लेंगे Elementor का प्लगइन इंस्टॉल है या नहीं। तो वैसे तो जब आप थीम इंस्टॉल करते हैं उसके साथ ही Elementor का प्लगइन जो है वो इंस्टॉल हो ही जाता है, तो आपको मैनुअली करने का ज़रूरत नहीं पड़ता है। तो यहाँ पे देखिए ये इमेज हम कैसे चेंज करेंगे। तो यहाँ पे आप देखेंगे यहाँ पे इस पर हम क्लिक कर रहे हैं। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ देखिए यहाँ पे आपको एक लेआउट का ऑप्शन दिख रहा है, यहाँ पे स्टाइल का ऑप्शन दिख रहा है। तो ये स्टाइल पे हम क्लिक कर रहे हैं और यहाँ पे आपको इमेज शो करेगा। यहाँ पे हम क्या चाह रहे हैं, जो कि इस टाइप का इमेज जो लगा हुआ है ऐसा इमेज यहाँ पे हम लगाना चाह रहे हैं। तो यहाँ पे हम इस पर क्लिक करेंगे।
इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो इमेज है वो हम अपलोड कर देंगे। अपलोड फाइल में जाते हैं, यहाँ पे हम सेलेक्ट फाइल करेंगे और यहाँ पे देखिए वो हम इमेज सेलेक्ट कर लेते हैं। ये हेडर के लिए इमेज है, इसको हम ओपन करेंगे, यहाँ से हमारा इमेज अपलोड हो जाएगा और यहाँ पे जो है इंसर्ट मीडिया पे हम क्लिक कर देंगे। ये अपलोड होने में थोड़ा सा टाइम लग रहा है, इमेज का साइज़ थोड़ा सा ज़्यादा है इसलिए यहाँ पे अपलोड होने में टाइम लग रहा है। यह ये देखिए यहाँ पे जो है हमारा जो इमेज है वो दो एमबी का इमेज है। यहाँ पे साइज़ भी आपको शो करता है, इसका हाइट विड्थ सारा कुछ यहाँ पे शो करेगा, इमेज का साइज वगैरह। तो यहाँ पे हमारा इमेज जो है वो अपलोड हो चुका है। अपलोड होने के बाद यहाँ पे हम इंसर्ट मीडिया पे क्लिक कर रहे हैं। इंसर्ट मीडिया पे क्लिक करने के बाद देखिए हमारा इमेज जो है यहाँ पे आ चुका है। यहाँ पे हम अपडेट पे क्लिक करते हैं और एक बार रिफ्रेश कर देते हैं इसको, तो आप इसको देख पाएँ। यहाँ पे देखिए हमारा जो इमेज होगा वो यहाँ पे अपडेट हो चुका है। अब बात कर लेते हैं ये इमेज हम अपने वेबसाइट के लिए कहाँ से लाएँ, किस तरीके से लाना होता है, इसका भी हम बात कर लेते हैं। क्योंकि अगर आप बिगिनर हैं तो आपको पता नहीं होगा जिस टाइप का आपका वेबसाइट है उस टाइप का इमेज वगैरह कहाँ से लाएँ। आपको हम बता देते हैं, एक आप वेबसाइट सर्च करेंगे free pick, free pick dot com आप सर्च करेंगे तो यहाँ पे जिस टाइप का ये इमेज आप ढूंढना चाह रहे हैं, जैसा भी इमेज आपको चाहिए तो आप यहाँ पे सर्च करेंगे तो आपको इमेज यहाँ पे मिल जाएगा। जैसे पासपोर्ट से रिलेटेड था, यहाँ पे हम पासपोर्ट सर्च करेंगे तो यहाँ पे पासपोर्ट से रिलेटेड जो भी इमेज होगा वो यहाँ पे शो करना स्टार्ट कर देता है। जैसे कि देखिए ये सारा इमेज यहाँ पे शो कर रहा है। तो आप यहाँ से जो है क्लिक करके जो है वो इमेज आप डाउनलोड कर सकते हैं। जो भी इमेज आपके वेबसाइट के लिए सूटेबल होता है वो आप इमेज को डाउनलोड कर सकते हैं यहाँ से। इसको डाउनलोड करने के बाद आप इसको अगर कुछ इमेज ऐसा मिल रहा है आपको परफेक्टली जैसा चाहिए वैसा मिल गया तो आप सीधे लगा सकते हैं। और एक बात ध्यान रखेंगे, जब आप इमेज यहाँ से डाउनलोड करते हैं तो इसका साइज़ काफ़ी ज़्यादा बड़ा होता है, उसको क्या करेंगे आप कंप्रेस कर लेंगे, या जेपीजी फॉर्मेट में अगर आपका इमेज है तो आप यहाँ पे सर्च करेंगे कंप्रेस जेपीजी। यहाँ पे कंप्रेस जेपीजी आप सर्च करेंगे तो बहुत सारे वेबसाइट आपको मिल जाएगा। इसमें आपको अपलोड करके जो है इसको आपको कंप्रेस कर लेना है और उसको डाउनलोड कर लेना है, जिससे कि इमेज का फाइल का जो साइज़ है वो थोड़ा सा कम हो जाए और आपका वेबसाइट लोड होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। तो ये सब चीज़ें एसईओ के पर्पज़ से होता है, बट अभी हमें स्टार्टिंग में ही आपको बता दिए हैं, तो ये भी आप कर सकते हैं। और एक बात और हम बताना चाहेंगे, जैसे अगर कई बार ऐसा इशू आता है आपको आपके बिजनेस से रिलेटेड जैसा आप चाह रहे हैं वैसा आपको इमेज नहीं मिल पा रहा है, आप अलग अलग इमेज डाउनलोड करके आप उसको कस्टमाइज भी कर सकते हैं। आप कनवा का यूज कर सकते हैं, या अगर आप एक्सडी वगैरह यूज करते हैं, डिजाइनिंग के बारे में आपको नॉलेज है तो एक्सडी या फिर इलस्ट्रेटर फोटोशॉप में जा कर के इमेज को आप डिजाइन कर सकते हैं। तो अभी के लिए तो हम आपको बता दिए इमेज कहाँ से लाना है और कैसे उसको कस्टमाइज़ करना है। एक्चुअली अभी हमारा जो मेन मोटिव है वो है वेबसाइट पे कैसे वर्क करेंगे ये बताना। तो हम अपने वेबसाइट की तरफ चलते हैं और यहाँ पे देखिए हमारा इमेज जो है वो लग चुका है। अब हम क्या करेंगे, इसको जो है इसका कंटेंट जो है वो हम चेंज करना चाह रहे हैं, तो वो कंटेंट यहाँ पे हम पहले इसको हम हटा देते हैं, जो भी यहाँ फ्री पिक का सेट वगैरह हम ओपन कर रखे हैं। ये कंटेंट के लिए यहाँ से देखिए हम कंटेंट हम कॉपी ही कर लेते हैं, डायरेक्ट कॉपी पेस्ट इधर हम कर देते हैं। यहाँ पे देखिए ये कंटेंट है, इस पर हम क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद जो यहाँ टाइटल है ये आपको दिखेगा, इसको यहाँ से सारा सेलेक्ट करके इधर हम कंट्रोल we से पेस्ट कर दिए। यहाँ पे ये कंटेंट आ चुका है। अब इसको भी हम यहाँ से चेंज कर रहे हैं, यहाँ से हम इस कंटेंट को यहाँ से हम कॉपी कर ले रहे हैं और इधर ला करके हम इसको पेस्ट कर देंगे। यहाँ से देखिए यहाँ इसको हम पेस्ट कर दिए, यहाँ पे आ गया। नेक्स्ट हम सेम ऐसे ही करेंगे, यहाँ से इस कंटेंट को हम कॉपी कर लेंगे और इधर आकर के हम पेस्ट कर देंगे। तो आप देख पा रहे हैं कितना आसान है, बहुत ही मतलब सिंपल होता है वर्डप्रेस पे वेबसाइट बनाना। आप बहुत अच्छे तरीके से आप वेबसाइट को बना सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे जो है बटन यहाँ पे शो कर रहा है। यहाँ पे आप देख पाएंगे बटन का कलर जो है ना, जो कलर हम यहाँ पे यूज़ किए हैं वो कलर यहाँ पे नहीं है, तो यहाँ पे कुछ डिफरेंट कलर शो कर रहा है। तो ये भी हम चेंज करना आपको बताने वाले हैं। अभी हम इसको कट कर देते हैं। यहाँ जो भी हम कट किए वो क्या है वो भी हम आपको यहाँ पे बता देना चाहते हैं। कई बार आपको दिक्कत आ सकता है। ये देखिए कई बार क्या होता है ना, ये सबसे ऊपर आपको शो कर रहा है। अगर आपका जो हेडर होगा वेबसाइट का कई बार वो यहाँ पे शो करता है हेडर, और ये आपके वेबसाइट के ऊपर चला जाता है, तो उस केस में आप यहाँ पे क्लिक नहीं कर पाएंगे। उसका सोल्यूशन क्या होता है, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे, यहाँ पे जैसे आप क्लिक करेंगे Navigator पे, यहाँ पे सेक्शन आपको शो कर देता है। इस पर आप क्लिक करेंगे तो देखिए ये सेक्शन यहाँ पे सेलेक्ट हो गया। ये उस टाइम में आपको काफ़ी हेल्प करेगा। इस पर आपको Video भी जल्दी यूट्यूब पे नहीं मिलेगा आपको, इसको आपको ध्यान रखना है। ये कई बार इशू आता है, बहुत सारे पर्सन के पास इशू आता है जो आप कस्टमाइज ही नहीं कर पाते हैं, क्योंकि यहाँ पे सेलेक्ट करने का उनको ऑप्शन नहीं आता, यहाँ पे हेडर आ जाता है। तो इस वाले वेबसाइट में तो यहाँ पे हेडर नहीं है, तो यहाँ पे आपको आसानी से यहाँ पे सेलेक्ट करने को मिल गया। बट किसी और दूसरे वेबसाइट में अगर आप कर रहे हैं वर्क तो वहाँ पे आप इसका यूज कर सकते हैं। तो ये आपको क्लियर हो गया होगा। अब हम इस बटन वाले सेक्शन में आते हैं और यहाँ पे हम एडिट पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे देखिए स्टाइल वाले सेक्शन में आएंगे और यहाँ पे जो है यहाँ पे हम देख लेते हैं कलर कौन सा है, और यहाँ पे गेट स्टार्टेड लिखा हुआ है, ये भी हम यहाँ पे चेंज करेंगे। गेट स्टार्टेड यहाँ पे है ही, कलर चेंज करना है एक्चुअली हमको। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे सबसे पहले आते हैं और यहाँ पे जो है इस पर क्लिक करके इंस्पेक्ट पे क्लिक करते हैं, क्योंकि हमको इसका color code चाहिए। तो ये color code हमको कैसे मिलेगा, इंस्पेक्ट पे क्लिक किए और यहाँ पे हम नीचे आते हैं। देखिए ये यहाँ पे जो है ये color code हमको मिल चुका है। ये color code यहाँ से हम कॉपी कर लेते हैं। तो कॉपी करने के बाद यहाँ से हम इसको कट कर देते हैं और अपने इस वेबसाइट में आ जाते हैं। और यहाँ पे देखिए इस पर हम क्लिक कर ही रखे थे और यहाँ पे स्टाइल में आ जाएंगे। स्टाइल में आने के बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे देखिए ये बटन का कलर जो है ये देखिए यहाँ पे टेक्स्ट कलर है, यहाँ पे बैकग्राउंड टाइप है, यहाँ पे कलर है। तो इस पर हम क्लिक करेंगे और यहाँ पे जो हमारा कलर है कोड वो हम यहाँ पे पेस्ट कर देंगे और यहाँ कहीं बाहर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए हमारा जो ये अभी एक्चुअली यहाँ पे शायद पेस्ट नहीं हुआ, यहाँ पे हम पेस्ट करेंगे और यहाँ पे देखिए ये जो कॉमा है ना, आई थिंक हमको इसको हटाना पड़ेगा। ये जैसे हम यहाँ पे रिमूव कर दें और यहाँ पे हमारा जो कलर है वो शो कर दिया। यहाँ पे देखिए हमारा कलर जो है वो आ चुका है। और इसको हम क्या चाहते हैं, इसको थोड़ा सा हम ऊपर करना चाह रहे हैं, क्योंकि देखिए यहाँ पे अगर देखेंगे तो ये थोड़ा सा ऊपर है, इसके बीच में ज़्यादा गैप नहीं है। तो ये हम कैसे करेंगे ये भी हम अभी आपको यहाँ पे दिखा देते हैं। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे और यहाँ पे देखिए एडवांस पे आप आएंगे, एडवांस में आने के बाद देखिए यहाँ पे जो है फिफ्टी का यहाँ पे मार्जिन रखा गया है टॉप से, इसको हम कम कर देंगे, यहाँ पे हम ट्वेंटी कर देते हैं। यहाँ पे ऑटोमेटिक जो है ये मार्जिन कम हो जाएगा, या इसको हम जीरो कर देते हैं तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे ये ऊपर आ गया। तो इस तरह से आप कर सकते हैं। इसको आप और भी ज़्यादा ऊपर करना चाह रहे हैं, यहाँ पे निगेटिव में भी आप डाल सकते हैं, माइनस टेन भी यहाँ पे कर सकते हैं, तो और ऊपर हो जाएगा। तो इस तरीके से आपको इसको कस्टमाइज करना है। तो उम्मीद करते हैं ये आपको समझ में आ गया होगा। तो चलते हैं हम आगे, यहाँ पे हम जीरो ही रहने देते हैं अभी, और यहाँ पे अपडेट पे हम क्लिक कर देते हैं। अब अपडेट पे क्लिक करने के बाद एक बार हम रिफ्रेश करके आपको पूरा दिखा देते हैं। देखिए ये हम यहाँ पे से रिफ्रेश कर रहे हैं तो देखिए यहाँ पे जो है हमारा ये हेडर ऊपर का जो पार्ट है ये हमारा मतलब पूरा डिजाइन हो चुका है जैसा कि इस वेबसाइट में है। अब थोड़ा सा कलर का आपको इशू दिख रहा होगा, यहाँ पे थोड़ा सा कलर डिफरेंट है, यहाँ पे कलर थोड़ा सा डिफरेंट आपको दिख रहा होगा। इसको भी आगे हम इसको देखेंगे कैसे कलर को हम चेंज करेंगे। ठीक है, अब हम इसके नेक्स्ट वाले पार्ट में आते हैं। ये यहाँ पे जो ये जो सेक्शन है our services का, ये हम कैसे कस्टमाइज करेंगे। इसमें हम आते हैं और यहाँ पे देखिए इस पर हम क्लिक करेंगे, how can we help you यहाँ पे शो कर रहा है, इस पर हम क्लिक करेंगे और यहाँ पे जो हमारा कंटेंट है our services, इसको हम कॉपी कर लेते हैं और इधर ला करके हम इसको पेस्ट कर देंगे। और यहाँ पे नेक्स्ट जो है इसको भी हम यहाँ से कॉपी कर लेंगे और इधर हम इसको पेस्ट कर देते हैं। देखिए ये यहाँ पे पेस्ट हो चुका है और इसको हम अपडेट कर देते हैं। और यहाँ पे देख पा रहे होंगे आप, यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा स्पेस आपको दिख रहा है, बट हमारे साइट में यहाँ पे स्पेस नहीं था। तो अभी हम बताए हैं वही यहाँ पे हम फॉलो करेंगे। यहाँ पे हम क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद यहाँ पे एडवांस वाले सेक्शन में आ जाना है आपको और यहाँ पे जो है लिंक वैल्यू टुगेदर है, इस पर हम चेक कर देंगे और यहाँ पे टॉप से जो है हम माइनस में डाल देंगे, हम थर्टी या फोर्टी जो भी डालना चाह रहे हैं वो डाल देंगे। फोर्टी डाल दिए, ये ऊपर आ चुका है, इसको हम अपडेट कर देंगे। देखिए जैसे यहाँ पे था थोड़ा सा स्पेस, वैसे ही इस वाले में भी आपको शो कर देगा। इसको हम रिफ्रेश करके आपको दिखाते हैं। देखिए यहाँ पे ये ऊपर आ चुका है। अब हमको क्या करना है, इस वेबसाइट में आप देख रहे होंगे यहाँ पे एक लाइन सा आ रहा है, ये आपको इसको सेपरेट करने के लिए, तो इसका भी हम देखेंगे कैसे इसको हम लगाते हैं। तो अपने वेबसाइट में आ जाइए और यहाँ पे जो है इस पर क्लिक करना है आपको। यहाँ पे डॉटेड जो दिख रहा है इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको एक दिखेगा डिवाइडर का, यहाँ पे सेक्शन दिखेगा।
ये डिवाइडर इसे बोलते हैं, तो इसको हम यहाँ से ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे और यहाँ पे ला करके इसको हम छोड़ देंगे। और यहाँ पे देखिए थोड़ा सा लोड हो रहा है, यहाँ पे देखिए ये डिवाइडर आपको शो कर दिया। इसको कैसे करेंगे, इसको हम कम ज़्यादा छोटा बड़ा जो भी करना है वो सारा यहाँ से हम कर सकते हैं। तो ये इतना हम रहने देंगे, इसको हम सेंटर में कर देते हैं। सेंटर में करने के बाद अगर इसके बीच में आपको आइकन वगैरह आप डालना चाह रहे हैं तो वो भी आप कर सकते हैं, या कोई टेक्स्ट डालना चाह रहे हैं तो भी आप यहाँ से कर सकते हैं। ये आइकन यहाँ पे आ जाएगा, बट अभी हम कोई यहाँ पे हम कोई भी आइकन नहीं डाल रखे हैं तो हम आइकन यहाँ पे नहीं यूज करेंगे। यहाँ पे नन पे क्लिक कर देंगे, यहाँ से जो हमारा आइकन था वो रिमूव हो जाएगा। और यहाँ पे दिख रहा होगा यहाँ भी काफ़ी स्पेस है, तो इसको लिए हम फिर हम सेटिंग में आएंगे और यहाँ पे इसको हम इस पर अनचेक करेंगे और यहाँ पे टॉप से जो है इसमें माइनस में हम ट्वेंटी डाल देते हैं। ट्वेंटी से फिर भी स्पेस रह रहा है, यहाँ पे थर्टी या फोर्टी हम कर देंगे, थर्टी भी नहीं आप फोर्टी कर देते हैं और यहाँ पे ये ऊपर आ चुका है। तो इस तरीके से जो है आप डिवाइडर का यूज़ कर सकते हैं। ये Elementor में आपको ऑप्शन मिल जाता है, तो आप इस तरीके से इसका यूज कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए जैसा यहाँ पे था ऐसा ही यहाँ पे शो कर रहा है। तो हम रिफ्रेश कर लेते हैं और दिखा देते हैं, ऐसा देखिए यहाँ पे आ चुका है। बट अगर इसका कलर का बात करें तो यहाँ पे कलर ब्लैक शो कर रहा है, बट यहाँ पे हम कलर जो है हम ऐसा कलर यूज करना चाह रहे हैं, तो उसके लिए हम क्या करने वाले हैं, यहाँ पे इस पर हम क्लिक कर रहे हैं स्टाइल पे। स्टाइल पे क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे कलर का ऑप्शन दिख जाता है। इसमें हम यहाँ पे जो हम color code कॉपी किए हुए थे, ये यहाँ पे एक्चुअली हमारा टेक्स्ट कॉपी है, तो हम कलर यहाँ से हम ले लेते हैं। यहाँ पे अभी हम पेस्ट किए हुए थे, इस पर एडिट करते हैं, स्टाइल में आ रहे हैं, यहाँ जो कलर था वो हम यहाँ से हम कॉपी कर लेते हैं। अगेन हम इसमें आएंगे, ये थोड़ा सा आपको नीचे शो करेगा और यहाँ पे डिवाइडर का जो कलर है इसमें हम इसको पेस्ट कर दे रहे हैं, तो रिमूव करके यहाँ पे हम पेस्ट कर देंगे तो ये हमारा कलर जो है यहाँ पे चेंज हो चुका है। इस तरह से आप कर सकते हैं। और एक बात और हम आपको बताना भूल गए, ये बटन के अंदर अगर आप कलर चेंज करना चाह रहे हैं और भी कलर, तो वो कैसे करते हैं। इस पर हम क्लिक कर रहे हैं, स्टाइल में आएंगे, यहाँ पे देखिए बटन में जो है ये ऊपर का कलर चेंज हुआ, और ये देखिए ये जैसे ही कर्सर आता है हमारा तो हॉवर होने पे ये वाइट कलर हो रहा है। इसको भी अगर आप चेंज करना चाह रहे हैं तो वो कैसे करेंगे, अभी नॉर्मल पे सिलेक्ट है, इसको हॉवर पे यहाँ पे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो है आपको कलर वगैरह, टेक्स्ट कलर सारा कुछ आपको चेंज करने का ऑप्शन मिल जाता है। अब इसको आसानी से कर सकते हैं। एनिमेशन वगैरह भी यहाँ आपको मिल जाता है, एनिमेशन वगैरह लगा सकते हैं, बहुत कुछ ऑप्शन आपको मिल जाता है। यहाँ देखिए पिंक हो रहा है, ये सारे आपको ऑप्शन मिल जाता है यहाँ पे। तो यहाँ पे हम इसको अभी अपडेट कर देते हैं। ये आप देख गए बटन वगैरह में कैसे हॉवर वगैरह इफेक्ट डालना है, ये सारा आपको यहाँ से पता चल चुका होगा। तो हम नीचे आएंगे, इस वाले सेक्शन में आपको एडिट कर देना है, सेम कुछ भी नहीं करना है। इधर से कॉपी पेस्ट हम कंटेंट कर रहे हैं, देखिए यहाँ से है अप्लाई न्यू पासपोर्ट, तो हम कॉपी कर रहे हैं इधर।
और यहाँ पे जो है इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए ये डिज़ाइन है, इसमें हम पेस्ट कर देंगे। और यहाँ आइकन का आपको दिख रहा है तो आइकन भी इस टाइप का हम सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ से कुछ ग्लोब टाइप का दिख रहा है, पासपोर्ट टाइप का कुछ ऐसा। तो यहाँ पे क्या करेंगे हम आइकन पे, आइकन लाइब्रेरी पे क्लिक कर देंगे। आइकन लाइब्रेरी पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे हम सर्च कर लेते हैं कुछ पासपोर्ट टाइप का कुछ। यहाँ पे देखिए ये आइकन दिख गया, आइकन को सिलेक्ट कर लिए यहाँ पे हम और इंसर्ट पे हम यहाँ पे क्लिक कर रहे हैं। देखिए यहाँ पे हमारा आइकन जो है वो शो कर दिया है। और यहाँ पे जो है ये टेक्स्ट जो है इसको हम चेंज कर रहे हैं, तो टेक्स्ट यहाँ से हम कॉपी कर लेंगे। टेक्स्ट कॉपी करने के बाद इधर हम पेस्ट कर देंगे। यहाँ पे देखिए हमारा टेक्स्ट जो है वो पेस्ट हो चुका है। यहाँ पे हम अपडेट पे क्लिक करेंगे और हमारा जो टेक्स्ट है वो सारा चेंज हो चुका होगा। यहाँ पे हम रिफ्रेश करके चेक कर लेते हैं। देखिए यहाँ पे चेंज हो चुका है। इसी तरह से आपको सारा जो है ये यहाँ पे छः Services है वो छः यहाँ पे आपको कर लेना है। जो भी कंटेंट है वो आइकन वगैरह जैसे अभी आपको हम सेलेक्ट करके दिखाए हैं, कैसे आइकन आप अपडेट करेंगे, कैसे ये टेक्स्ट डालेंगे, कैसे ये डिस्क्रिप्शन डालेंगे, ऐसे ही आपको सभी में कर लेना है। तो अभी हम फटाफट से इसको कर लेते हैं। इसको थोड़ा सा यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे थोड़ा सा गैप आपको लग रहा होगा। अगर आप ऊपर करना चाह रहे हैं तो आपको पता ही है, अभी हम बता दिए कैसे करना है। एडवांस में जा कर के यहाँ से आपको यहाँ फिफ्टी गैप छोड़ा गया है तो यहाँ पर हम फोर्टी या थर्टी कर देते हैं। देखिए यहाँ पे थर्टी कर दिए, ये थोड़ा सा ऊपर आ गया। इस तरह से आप इसको कस्टमाइज कर सकते हैं। यहाँ पे पोर्टफोलियो सेक्शन का हमको ज़रूरत नहीं है, तो यहाँ पे देखिए नीचे आप आएंगे, यहाँ पे ये यहाँ पे शो कर रहा है गेट पासपोर्ट कंसल्टेशन फ्री, यहाँ पे टॉक का आपको यहाँ पे शो कर रहा है। तो ये कैसे करेंगे ये भी हम आपको दिखाते हैं। तो यहाँ पे हम आ जाते हैं, यहाँ पे हमको इसका कोई नीड नहीं है, इससे हम यहाँ पे हम इसको कट कर देते हैं, पूरा का पूरा सेक्शन को रिमूव हो जाएगा। इसको बनाने के लिए हम क्या करेंगे यहाँ पे, तो देखिए यहाँ पे हम आएंगे और यहाँ पे ये हमारा ऊपर का सेक्शन हो गया, ये जो ऊपर का सेक्शन था ये हो गया। अब हम ये सेक्शन डिजाइन करेंगे, तो इसके लिए क्या करते हैं यहाँ पे देखिए प्लस पे आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे Elementor का ये एड सेक्शन का आपको ऑप्शन दिखेगा, आप प्लस पे क्लिक करेंगे। प्लस पे जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पे फिर आपको एक ऑप्शन दिखेगा प्लस पे क्लिक करने का। और यहाँ पे देखिए यहाँ पे आप डिवाइडर जो है वो कितने सेक्शन में आप डिवाइड करना चाह रहे हैं उस सेक्शन को, ये आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे इस तरीके से जितना भी आप चाह रहे हैं जिस रेशियो में वो आप कर सकते हैं। तो अभी यहाँ पे हमको क्या करना है, इसको हम टू रेशियो में यहाँ पे हम डिवाइड करने वाले हैं। देखिए ये हम कर दिए। इस ये हम टू सेक्शन में इसलिए डिवाइड किए क्योंकि हमको यहाँ पे दो सेक्शन चाहिए होगा, एक इस कंटेंट के लिए और एक इधर जो है let's talk का जो बटन है ये लगाने के लिए। तो हम क्या कर रहे हैं अभी इसमें जो है यहाँ पे इसको थोड़ा सा हम इसको इधर कर देते हैं। देखिए इस तरीके से हम इसको बढ़ा दिए।
ठीक है। ये करने के बाद यहाँ पे जो है हम टेक्स्ट यहाँ पे डालना चाहेंगे तो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे और यहाँ पे देखिए ये हेडिंग का आपको ऑप्शन मिल जाता है, इसको यहाँ से हम इधर डाल देंगे। यहाँ पे हेडिंग आ गया। अब जो हमारा इधर टेक्स्ट है ये हम कॉपी कर लेते हैं टेक्स्ट को, और ये हम आपको पूरा दिखा रहे हैं कैसे करना है, ठीक है, मैनुअली कैसे कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो है ये हम इधर पेस्ट कर दिए, तो यहाँ पे ये कंटेंट आ चुका है और इसको हम सेंटर अलाइन कर देंगे, ठीक है, ये सेंटर अलाइन हो जाएगा। और यहाँ पे हम बटन भी लगाएंगे, जैसा कि यहाँ पे बटन शो कर रहा है। तो बटन के लिए हम क्या करेंगे, पे अगेन हम क्लिक करते हैं और यहाँ पे देखिए बटन शो कर रहा है, इसको ड्रैग एंड ड्रॉप करते हैं, इधर ला करके इसको हम छोड़ देते हैं। यहाँ पे जो है बटन आ जाएगा, इस बटन को भी हमको सेंटर करना है। यहाँ पे सेंटर लाइन है, इस पर क्लिक करेंगे, ये सेंटर आ गया। और यहाँ पे देखिए ये कंटेंट आपको शो कर रहा है, इधर बटन आ गया। अब देखते हैं अब क्या करना है हमको। अब यहाँ पे आप आइकन देख रहे होंगे और इसमें लेट्स टॉक दिख रहा होगा। जैसे ही इस पर क्लिक करेगा तो क्या होगा, व्हाट्सएप जो है ये ओपन हो जाएगा, व्हाट्सएप ओपन होता है। तो इस तरह अगर आप लगाना चाह रहे हैं तो वो कैसे करेंगे ये हम देखते हैं। ये बटन के अंदर हम क्या करना होगा उसके लिए यहाँ पे हम आ गए बटन वाले सेक्शन में, और यहाँ पे जो है बटन का आप साइज छोटा बड़ा कर सकते हैं, मीडियम लार्ज जो भी रखना चाह रहे हैं, ये आप इस तरीके से इसका बटन का साइज भी आप चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे हम मीडियम रहने देते हैं। और उसके बाद क्या करेंगे, इसके अंदर जो है हमको एक लिंक डालना होता है, वो लिंक यहाँ पे डलेगा, व्हाट्सएप का लिंक, ठीक है। तो व्हाट्सएप का लिंक कैसे होता है जिससे कि आपका नंबर जो है वो ओपन हो जाए चैट में, वो कैसे करेंगे ये हम आपको बता देते हैं, ठीक है। यहाँ हम कहीं फोल्डर बना रखे होंगे वेबसाइट डाटा, इसके अंदर देखिए यहाँ पे टी एक्स टी का एक फाइल है, टेक्स्ट फाइल। यहाँ पे देखिए ये जो आपको शो कर रहा है ना, ये एक्चुअली लिंक है। इस लिंक को आप कॉपी करके उधर पेस्ट करेंगे। बट यहाँ से पहले हम क्या करेंगे, ये देखिए ये जो नंबर शो कर रहा है, जो भी नंबर आप डालना चाह रहे हैं व्हाट्सएप का, तो उस बटन पे क्लिक करते ही आपका चैट जो है, चैट सेक्शन व्हाट्सएप का वो ओपन हो जाए। तो यहाँ पे आप नंबर डालेंगे, यहाँ पे नाइन वन रहेगा ही, और यहाँ पे आप मोबाइल नंबर डाल देंगे। ये लिंक होगा तो आपको हम डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे, वहाँ से आप डाउनलोड भी कर सकते हैं इसको। तो इसको हम अभी वहाँ पे यूज करने वाले हैं, तो यहाँ से सारा हम कंट्रोल सी से कॉपी कर लेते हैं और अपने क्रोम ब्राउज़र में आ जा रहे हैं और इधर इस लिंक को हम पेस्ट कर दे रहे हैं। देखिए यहाँ पे ये लिंक जो है वो आ चुका है और यहाँ पे हम अपडेट पे क्लिक कर देते हैं। ये लिंक हमारा यहाँ पे आ चुका है। लिंक आने के बाद क्या करेंगे हम, क्लिक here यहाँ पे है, तो ये टेक्स्ट हमको चेंज करना है। यहाँ पे कौन सा टेक्स्ट है वो देख लेते हैं। यहाँ पे लेट्स टॉक करके है, तो यहाँ पे हम डाल देंगे लेट्स टॉक। तो वहाँ पे जो हमारा टेक्स्ट है वो है लेट्स टॉक, तो यहाँ पे हम डाल देंगे लेट्स टॉक। और डालने के बाद यहाँ पे लिंक हमारा डला ही है और यहाँ पे बटन हमारा शो कर रहा है। कलर भी चेंज करना चाह रहे हैं तो कलर चेंज करना आपको पता ही है, सेटिंग स्टाइल में आएंगे। स्टाइल में आने के बाद यहाँ से कलर जो भी रखना चाह रहे हैं वो आप कलर यहाँ से चेंज कर पाएंगे। यहाँ पे कलर आप है, यहाँ पे कलर आपको दिख जाएगा, ये कलर आप कोड यहाँ पे डाल देंगे, जो भी color code आप डालना चाह रहे हैं। तो अभी हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो आपको दिख रहा होगा ये एक्चुअली ऊपर स्पेस है।
तो ये हम कैसे डालेंगे ये हम देख लेते हैं। देखिए यहाँ पे आपको एक स्पेस का स्पेसर का ऑप्शन दिख रहा होगा, इसको हम क्लिक करके इसके ऊपर हम डाल देते हैं। सेम वही करेंगे हम, यहाँ पे इसको लाएंगे, इसको नीचे हम डाल देंगे इसके नीचे। यहाँ पे देखिए इतना का स्पेस यहाँ पे बन चुका है। ये फिफ्टी थोड़ा सा ज़्यादा लग रहा है तो यहाँ पे हम थर्टी कर देते हैं। ऊपर वाले को भी हम चेंज करके हम थर्टी कर देते हैं। देखिए अभी ये क्या हो गया, ये ऊपर हो गया। इसके लिए हम क्या करेंगे, इसमें भी हमको ये डालना पड़ेगा। तो यहाँ से फिर से हम वापस आते हैं, यहाँ पे स्पेसर पे क्लिक करते हैं और इधर ला करके हम इसको थर्टी पे इसको सेट कर अगेन फिर से हम इसके नीचे भी हमको डालना पड़ेगा सेम ऐसे ही, यहाँ पे भी हम इसको थर्टी इसमें हम डाल इस यहाँ पे डाल दिए, इसको अपडेट कर देंगे। देखिए इस तरीके का जो है ये आपका यहाँ पे बन जाएगा। इसको हम एक बार रिफ्रेश करते हैं, कुछ और चेंज करना होगा तो इसमें हम चेंज करेंगे। देखिए इस तरीके से है, तो कहीं ना कहीं ये इससे बेटर ही लग रहा है। जैसे ये है, ये उतना अच्छा नहीं लग रहा है, अभी कहीं हमको ज़्यादा बेटर लग रहा है ये देखने में। यहाँ से लेट्स टॉक पे क्लिक करेगा और यहाँ पे हॉवेवर वगैरह आपको हल्का सा दिख रहा है, आप कलर चेंज कर सकते हैं जैसा कि हम आपको बता चुके हैं ऑलरेडी कलर चेंज करना। और एक बात और बता देते हैं, इसमें जैसे आप देख रहे होंगे, इसमें जैसे हम रिफ्रेश करते हैं तो आप इसमें ये मोशन इफेक्ट दिख रहा होगा आपको, ये राइट साइड से इधर की तरफ आ रहा है। तो ये अगर आप डालना चाह रहे हैं तो वो कैसे करेंगे ये भी हम यहाँ पे हम बता देते हैं। हम ये एडवांस वाले सेक्शन में आएंगे, एडवांस वाले सेक्शन में यहाँ पर आपको मोशन इफेक्ट दिख रहा होगा। मोशन इफेक्ट में आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे सारे मोशन इफेक्ट आपको दिख जाएगा। तो यहाँ पे आने के बाद यहाँ पे देखिए जूम इन है, सारा अलग अलग जो है मोशन इफेक्ट आपको दिखेगा। स्लाइड इन लेफ्ट है, स्लाइड इन राइट है, स्लाइड इन राइट हम क्लिक किए, ये देखिए स्लाइड इस तरफ से हो रहा है। इस तरीके से आप इसको कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे देख पा रहे होंगे आप, ये जो लेट्स टॉक लिखा हुआ है इसके पीछे ये व्हाट्सएप का आइकॉन टाइप का लगा हुआ है। इससे ये इंडिकेट हो रहा है जो कि ये जो बटन है ये व्हाट्सएप से चैट से रिलेटेड ये बटन है। तो ये हम आइकन कैसे लगाएंगे व्हाट्सएप का, ये भी हम देख लेते हैं। चलिए हम आ जाते हैं इधर और यहाँ पे देखिए इस पर हम क्लिक करते हैं और यहाँ पे आपको आइकन का एक सेक्शन दिख रहा होगा, इसमें हम क्लिक करेंगे। यहाँ पे इनेबल अनफिल्टर्ड फाइल अपलोड है, यहाँ पे हम इनेबल कर देंगे इसको। ये एक्चुअली क्या होता है ना, ये देखिए ये क्या होता है, जब आप कोई फाइल अपलोड करते हैं, यानी कि आप आइकन जो है वो डिज़ाइन करके रखे हैं खुद से, उसको आप अपना आइकन अपलोड करना चाह रहे हैं तो उस केस में आप यहाँ से अपलोड कर सकते हैं। और ये सेकेंड जो आपको दिख रहा है आइकॉन लाइब्रेरी, इससे क्या होता है, जो आइकन ऑलरेडी Elementor प्रोवाइड करता है आपको, वो आइकन आप यहाँ पे यूज कर सकते हैं। तो अभी क्या करेंगे हम, जो आइकन हमको ये Elementor की तरफ से मिल रहा है उसी का हम यूज करने वाले हैं। अगर आप डिज़ाइन कर सकते हैं कोई आइकन खुद से तो वो भी आप डिज़ाइन करके एसवीजी फाइल में आप यहाँ पे इंपोर्ट कर पाएंगे। अपलोड एसवीजी आपको दिख रहा होगा, इस पर आप इंपोर्ट कर पाएंगे। बट अभी हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पे जो आइकन लाइब्रेरी है इससे हम आइकन यहाँ पे लेंगे। तो ये आपको डिफरेंस पता चल गया होगा दोनों में क्या होता है, इसलिए हम आपको करके दिखाए हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, अभी हम सर्च कर रहे हैं व्हाट्सएप।
देखिए व्हाट्सएप सर्च करने के बाद यहाँ पे आइकन आपको दिख गया होगा, दो आइकन है जो आपको सुटेबल लगता है वो आप यूज कर सकते हैं। यहाँ पे हम फर्स्ट वाले को यूज कर रहे हैं और यहाँ पे इंसर्ट पे क्लिक कर रहे हैं। देखिए यहाँ पे जो आइकन है ये यहाँ पे आ चुका है। इस, इस तरीके से आप आइकन को यहाँ पे लगा सकते हैं। तो यहाँ पर आपने ये भी देख लिया इसका जो बटन का कलर है वो कैसे चेंज करेंगे। यहाँ क्लिक करके स्टाइल में आकर के यहाँ से कलर जो है color code आप यहाँ पे पेस्ट कर देंगे तो आपका जो है ये बटन का कलर भी चेंज हो जाएगा। एक बात और हम यहाँ पे बताना चाहेंगे, जैसे यहाँ पे देख रहे हैं ये बटन का कलर यहाँ पे चेंज किए तो जो भी आइकन है ना, यहाँ पे आइकन आपको दिख रहा होगा, वो सारे आइकन का कलर भी अगर आप सेम रखते हैं तो देखने में ज़्यादा बेटर लगेगा। एक कलर थीम में अगर आप रखते हैं पूरे वेबसाइट को तो ज़्यादा बेटर लगता है। तो अभी हम क्या कर रहे हैं आपको ये भी बता देते हैं, जो कि आइकन का कलर आप यहाँ पे कैसे चेंज करेंगे। ये हम कॉपी कर लिए color code, कॉपी करने के बाद देखिए ये जो भी आइकन चेंज करना है ना, इस आइकन में आ गए और यहाँ पे देखिए आइकन वाला जो यहाँ पे है ये ओपन है अभी। तो इसमें क्या करेंगे, यहाँ पे जो color code है इसको हम यहाँ से जो हम color code कॉपी किए हुए थे वो हम इधर इसमें पेस्ट कर देंगे। देखिए यहाँ पे जो है ये चेंज हो चुका है। तो इस तरीके से जो है आप color code जो है वो चेंज कर सकते हैं सभी आइकन में। इधर हम इसको अपडेट कर दे रहे हैं। इसके बाद नीचे आते हैं, यहाँ तक हमारा सेक्शन कंप्लीट हो चुका है। अब हम देख लेते हैं इसमें अब कौन सा सेक्शन हमको क्रिएट करना है। तो यहाँ पे देखिए ये सेक्शन हमको क्रिएट करना है। ये काउंटडाउन यहाँ पे चलता है, ये total client, client per month कितना आ रहा है, स्टेट कवर, ये सारे डिटेल्स जो है ये हमको क्रिएट करना है। तो इसके लिए क्या करेंगे हम, आइए देख लेते हैं कैसे करेंगे। यहाँ पे जो है प्लस वाले आइकन पे यहाँ क्लिक कर रहे हैं और यहाँ पे देखिए यहाँ पे एक्चुअली जो है यहाँ पे एक दो तीन, ये तीन सेक्शन जो है यहाँ पे हमको बनाना है। तो तीन सेक्शन के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे प्लस पे हम क्रिएट कर रहे हैं, प्लस पे क्लिक किए और यहाँ पे वन टू ये थ्री, तीन सेक्शन आपको दिख रहा है इक्वली डिवाइडेड, तो हम क्लिक करेंगे और यहाँ पे जो हमारे पास ये थ्री सेक्शन बन गया। ठीक है, थ्री सेक्शन बनने के बाद अब हमको क्या करना है, ये इस तरह का काउंटडाउन जो है ये हमको लगाना है। इसके लिए हम Elementor में आएंगे, यहाँ थ्री डॉट पे हम क्लिक करेंगे और यहाँ पे सर्च करेंगे सी ओ यू, तो यहाँ पे काउंटर का एक आपको ये दिखेगा विजिट, इसको यहाँ से ड्रैग एंड ड्रॉप करके इधर ला करके छोड़ देना है। सेम सभी में करना होगा आपको, तीनों सेक्शन में इसको ला करके आप ऐसे ड्रैग एंड ड्रॉप कर देंगे। इसमें जो है ड्रैग एंड ड्रॉप ही करना रहता है ज़्यादातर Elementor का अगर आप यूज करके वेबसाइट बनाते हैं तो बहुत ही ईजी होता है, ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है, आप आसानी से बना सकते हैं। यहाँ पे देखिए ये तीनों आ चुका है। अब हम क्या करेंगे, इसका आप देख रहे होंगे जो कि यहाँ पे जो है कलर चेंज है, ये कलर, तो यहाँ पे भी हमको कलर इसमें डालना है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इसको सेलेक्ट कर लेते हैं और यहाँ पे स्टाइल वाले सेक्शन में आएंगे और यहाँ पे देखिए बैकग्राउंड है, इसमें यहाँ पे आपको दिख नहीं रहा होगा color code कहाँ पे हम डालें।
तो यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये क्लासिक वाले पे। इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ कलर का ऑप्शन आपको शो कर देगा। इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे जो हमारा color code है वो हम पेस्ट कर देंगे। देखिए यहाँ पे जो है वो कलर आ चुका है। तो आप देख रहे होंगे जो यहाँ पे जो है ऊपर जो है स्पेस है, नीचे भी स्पेस है, तो ये कैसे डालना है, तो उसके लिए क्या करेंगे, फिर से यहाँ पे आ जाएंगे हम और यहाँ पे देखिए स्पेसर जो है इसको हम सेलेक्ट करेंगे और इधर ला करके हम छोड़ देंगे। यहाँ पे फिफ्टी है, बहुत ज़्यादा दिख रहा है आपको, फिफ्टी नहीं रखना हमको, इधर जो है हम कर देंगे थर्टी कर देंगे, सेम नीचे भी डाल देंगे। इसी तरीके से सभी में डाल देना है, इसको भी हम थर्टी कर देंगे। ओके ओके, ये यहाँ पे मैंने ये डाल दिया, डिवाइडर डाल दिया, ये नहीं डालना हमको, ये इस पे डालना है, यहाँ पे हम डाल दिए और इधर से हम फिर से इसको थर्टी कर देंगे। इस तरीके से आप इसको कर सकते हैं, सभी में करना है, आप आसानी से कर पाएंगे इसको, कोई भी दिक्कत नहीं आएगा। यहाँ पे अभी फिर से फिफ्टी है, इधर कर देंगे, इधर फिर ऊपर में हमको डालना पड़ेगा। इस तरह से आपको करना है, इसमें भी कर देना है। देखिए ये इस तरीके से यहाँ पे बन चुका है। अब क्या देख रहे होंगे आप, इसमें जो है कलर जो है वाइट है, तो ये कलर हम वाइट कैसे करेंगे, इसमें हम आ जाते हैं और देखिए इसमें आने के बाद सबसे पहले तो यहाँ जो नंबर है ना, हम इसको भी चेंज कर लेते हैं। यहाँ पे देखिए इसमें नंबर है बारह हज़ार छः सौ बीस और इसमें लिखा गया है टोटल क्लाइंट, तो ये भी हम चेंज कर लेते हैं पहले। यहाँ पे देखिए बारह हज़ार छः सौ बीस जो भी था, बारह हज़ार छः सौ बीस ही था, ये हम डाल दिए इधर। और यहाँ पे जो है टोटल क्लाइंट यहाँ पे करना है, ये देखिए कुल नंबर यहाँ पे शो कर रहा है, इसमें डाल देंगे टोटल क्लाइंट, टोटल क्लाइंट डाल देंगे। और इसके बाद इसका कलर चेंज करने के लिए हम इसमें आएंगे स्टाइल वाले में, और यहाँ पे देखिए टेक्स्ट कलर का दिख रहा है आपको, ये ये जो डिफ़ॉल्ट है, डिफ़ॉल्ट पे क्लिक करेंगे यहाँ पे तो भी आपको जो है वाइट कलर मिल जाएगा। क्या आएंगे और देखिए यहाँ पे जो है ये आपको एफ, ये वाइट कलर का कोड है, ये यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे, यहाँ पे वाइट हो जाए, ठीक है। इसके बाद जो है ये नीचे में जो टेक्स्ट है, ये टाइटल, इसको भी चेंज करना है, तो इसके लिए क्या करेंगे, इस पर क्लिक करेंगे टाइटल वाले पे, यहाँ पे भी हम यहाँ से वाइट्स जो है वो इस तरह से आप इसमें भी करेंगे, सभी को आप चेंज कर सकते हैं। बहुत ही इजी है, सेम प्रोसेस है, आप इसमें भी चेंज कर सकते हैं। जो यहाँ पे कंटेंट डालना है वो आप डाल सकते हैं, ठीक है। ये आपको समझ में आ गया होगा। इसको हम अपडेट कर देते हैं और एक बार रिफ्रेश करके भी आपको हम दिखा देते हैं। देखिए इसको हम रिफ्रेश कर रहे हैं।
देखिए ये यहाँ पे चेंज हो चुका है। तो आपको इसको भी कर लेना है, सेम प्रोसेस रहेगा। इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट सेक्शन क्या है हमारा। नेक्स्ट सेक्शन जो है यहाँ पे फ्रिक्वेंटली आस्क क्वेश्चन का है, तो ये कैसे लगाएंगे। देखिए यहाँ पे जैसे आप इसमें आते हैं, यहाँ पे क्लिक करते हैं तो ये क्वेश्चन का आंसर है। इसमें भी आएंगे, यहाँ क्वेश्चन का आंसर है, तो ये कैसे लगाएंगे ये भी अभी हम देख लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे फ्रिक्वेंटली आस्क क्वेश्चन जो है ये हमको हेडिंग में लिखना है और यहाँ पे एक डिवाइडर लगाना है। तो इसके लिए क्या करेंगे हम, इसमें प्लस वाले आइकन पे क्लिक कर रहे हैं और यहाँ पे देखिए प्लस पे क्लिक किए और हेडिंग के लिए एक सेक्शन चाहिए हमको, इस पर क्लिक किए और इधर आएंगे, यहाँ से हेडिंग को हम सेलेक्ट करेंगे, इधर ड्रैग एंड ड्रॉप कर देंगे। अब हेडिंग क्या था वो हम कॉपी कर लेते हैं इधर से, देखिए कॉपी करके इधर हम पेस्ट कर देंगे और इसको हम सेंटर लाइन कर देंगे। ठीक है, सेंटर लाइन करने के बाद आप देख रहे होंगे जो कि यहाँ पे जो है स्पेस है, तो स्पेस कैसे लाएंगे वो भी अभी हम देख लेते हैं। यहाँ पे सेटिंग में आ जाएंगे और इसको अनसेलेक्ट करेंगे और टॉप से जो है फोर्टी का हम स्पेस डाल देंगे। स्पेस आ चुका। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे ये जो लाइन है ये लाइन डालना है हमको। ये लाइन के लिए क्या करेंगे, अगेन हम यहाँ पे आएंगे और यहाँ से जो है डिवाइडर सेलेक्ट करेंगे और इधर ला करके छोड़ देंगे और इसको जो है सेंटर लाइन कर देना है और यहाँ से जो साइज़ रखना है जैसा साइज़ वैसा करके तो छोड़ देंगे। ऊपर करने के लिए फिर अगेन वही प्रोसेस, फिर माइनस में डाल देंगे, माइनस में ट्वेंटी डाल देते हैं या थर्टी डाल देते हैं, थर्टी डाल देते हैं, थर्टी ज़्यादा हो गया, ट्वेंटी डाल, ऊपर आ चुका है, तो अपडेट कर और देख लेते हैं कैसा दिख रहा है। देखिए ये यहाँ पे हमको शो करने लगा। इसका जो है अभी थोड़ा सा साइज़ ज़्यादा बड़ा लग रहा है इस लाइन का, इसको भी हम यहाँ से छोटा बड़ा कर सकते हैं। जाएंगे और यहाँ देखिए थोड़ा सा हम, तो ये चेक इसीलिए करते रहना चाहिए, बीच बीच में चेक करते रहना जो एक्चुअली लुक वाइज कैसा दिख रहा है, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है हमारे लिए, जो देखने में कैसा लग रहा है। ठीक है, तो इसके बाद हम क्या करेंगे, हम ये फ्रिक्वेंटली आस्क सेक्शन का जो है क्वेश्चन एंड आंसर ये सेक्शन लगाएंगे। इसके लिए आप यहाँ पे देख रहे होंगे जो कि दो सेक्शन में ये डिवाइड है। ठीक है, एक साइड इधर एक साइड इधर। तो अभी हम दो सेक्शन में इसको डिवाइड करेंगे। यहाँ पे प्लस पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे प्लस पे क्लिक करेंगे, टू सेक्शन यहाँ पे लेंगे, इसको डिवाइड कर देंगे। इसके बाद यहाँ पे हम क्लिक करेंगे और यहाँ पे नीचे आएंगे तो एक ऑप्शन आपको दिखेगा टॉगल का। ठीक है, नीचे आपको स्क्रॉल करना है। नीचे स्क्रॉल करने के बाद देखिए यहाँ पे टॉगल का एक ऑप्शन दिख रहा है आपको, ये इधर ला करके हम छोड़ देंगे। ठीक है, सेम ऐसे ही इधर भी करेंगे हम, यहाँ से टॉगल सर्चिंग कर लेते हैं हम।
ये देखिए इसको ला करके इधर हम छोड़ दिए। तो अब क्या करेंगे, ये क्वेश्चन आंसर का सेक्शन हमको क्रिएट करना है, तो यहाँ से हम क्वेश्चन कॉपी कर लेते हैं। क्वेश्चन कॉपी किए, इधर जो टॉगल है इस पर हम एडिट पे क्लिक करेंगे, ये टॉगल पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे जो क्वेश्चन है वो हम पेस्ट करेंगे और इधर से आंसर हम कॉपी कर लेते हैं, इसका आंसर कॉपी कर लेते हैं, इधर ला करके हम इसको कंट्रोल ए कंट्रोल we से पेस्ट कर दिए। सेम सेकंड क्वेश्चन यहाँ से लेंगे हम, सेकंड क्वेश्चन कॉपी किए और इधर ला करके हम पेस्ट कर सेकंड टॉगल में आएंगे इधर हम और फिर से आंसर हम यहाँ से इसका ले लेंगे, कॉपी कर लेंगे, कॉपी कर लिए हम, ठीक है। इसमें और ऐड करना चाह रहे हैं तो भी वो भी बता देते हैं ऐड कैसे करेंगे। यहाँ पे ऐड आइटम है, इस पर क्लिक करेंगे, थर्ड टॉगल जो होगा वो आ जाएगा। ऊपर कीजिएगा, यहाँ पे टॉगल टाइटल है, इसमें हम फिर से ये इस वाले को हम यहाँ से कॉपी कर रहे हैं, कॉपी किए इधर ला कर हम पेस्ट कर और यहाँ पे टॉगल कंटेंट डाल देंगे, इसमें जो कंटेंट है हमारा आंसर जो है वो कॉपी। सेम प्रोसेस आपको इसमें भी करना है, और भी वही प्रोसेस है, कुछ भी डिफरेंट नहीं है। यहाँ पे हम इसको कॉपी कर ले रहे हैं, कॉपी करके इधर हम पेस्ट कर देंगे। इधर देखिए बगल में पेस्ट कर दिए, सेम इधर भी आंसर है, हम यहाँ से कॉपी कर लेंगे। एडिट कर रहे हैं हम, एक बार हम रिफ्रेश करके दिखा देते हैं आपको। इस तरीके से आप जितना भी क्वेश्चन है उतना आप डाल सकते हैं इसमें। ये आप समझ गए होंगे कैसे करना है। चलिए हमको बताना ही है Elementor को कैसे यूज करना है, वही हम एक्चुअली सिखाने का मेरा मोटिव है इसमें। तो आप इस तरीके से आप यूज कर पाएंगे। आपको खुद भी एक्सप्लोर करना है, चीज़ें एक्सप्लोर करेंगे तभी आप अच्छे से कर पाएंगे, ठीक है। तो खुद से भी एक्सप्लोर करना है आपको। इसके बाद देखिए यहाँ पे जो है एक बटन भी बना हुआ है, ये नीचे आएंगे, यहाँ देखिए बटन है, तो ये बटन कैसे लगाएंगे ये भी हम बता देते हैं। यहाँ पे आएंगे और यहाँ पे आप देख रहे होंगे, यहाँ पे फिर से हम प्लस पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे एक सेक्शन हमको चाहिए, सेक्शन यहाँ पे ले आएंगे, इधर से आएंगे, यहाँ से बटन आप सेलेक्ट करेंगे, इधर ड्रैग एंड ड्रॉप कर देंगे। कितना इजी है, इसको हम सेंटर में कर देंगे और यहाँ पे क्या कंटेंट है वो हम देख लेते हैं। मोर डिटेल्स है, तो इसको यहाँ से हम मोर डिटेल्स डाल देंगे, मोर डिटेल्स इधर डाल देंगे, यहाँ पे आ चुका। कलर चेंज करना है, स्टाइल सेक्शन में आकर के यहाँ से टेक्स्ट कलर या कलर जो भी है वो आप चेंज कर सकते हैं। ये आपको पता ही है कैसे चेंज करना है, हम चेंज कर ही देते हैं अभी। तो हम कलर कॉपी कर लेते हैं इधर से, कलर इधर से हम कॉपी किए, में आकर के इसको एडिट करने के बाद यहाँ पे कलर है इसमें कर देंगे। इस तरीके से आप एफ ए क्यू का सेक्शन जो है अपने वेबसाइट में क्रिएट कर पाएंगे। एफ ए क्यू क्रिएट करने का और भी बहुत सारा तरीका होता है, बहुत सारा प्लगइन होता है जिसके हेल्प से और भी हम बेटर एफ ए क्यू क्रिएट कर सकते हैं। वो हम एडवांस वीडियो में बताएंगे आपको अलग से कैसे एफ ए क्यू क्रिएट करना है। तो आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, जो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा उसका, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पे हम देखते हैं इसके बाद कौन सा सेक्शन है, ये सेक्शन। तो आगे हम बताएंगे ये सेक्शन कैसे क्रिएट करना है। देखिए यहाँ तक आप लोगों ने देख लिया था ये फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन का सेक्शन जो है वो कैसे बनाएंगे और यहाँ पे मोर डिटेल्स का ये बटन कैसे ऐड करेंगे, यहाँ तक आप लोगों ने देख लिया था। अब देखते हैं इसके बाद हमको कौन सा सेक्शन क्रिएट करना है। यहाँ पे आएंगे, देखिए यहाँ तक हम कर चुके थे। अब इसके बाद देखिए ये सेक्शन यहाँ पे है, तो ये तो हेडिंग डला हुआ है, इधर एक इमेज लगा हुआ है, इधर ये चार सेक्शन बना हुआ है। तो ये कैसे बनाएंगे ये अब हम देख लेते हैं। तो चलिए आ जाते हैं हम अपने Elementor के अंदर और यहाँ पे जो है फिर प्लस पे हम क्लिक कर रहे हैं। तो इसके लिए एक बार यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे देखिए ये दो सेक्शन तो पहले हमको बनाना ही है, एक तो इमेज के लिए और एक इस पार्ट के लिए। तो पहले हम क्या करेंगे, दो सेक्शन यहाँ पे हम क्रिएट कर रहे हैं। प्लस पे क्लिक कर रहे हैं, देखिए यहाँ पे टू सेक्शन में हम डिवाइड कर रहे हैं। टू सेक्शन में डिवाइड करने के बाद देखिए इस तरफ क्या लगा हुआ है, एक इमेज लगा हुआ है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ से इस पर यहाँ आएंगे हम होम पे, Elementor के होम पे, और यहाँ पे देखिए इमेज का एक सेक्शन मिलेगा। ये यहाँ से ड्रैग एंड ड्रॉप करके इसमें डाल देना है। ये इमेज का सेक्शन यहाँ आ गया। अब क्या करना है हमको, इधर देखिए ये दो पार्ट में डिवाइडेड है, ये दो पार्ट में डिवाइड है, तो इसको हम कैसे डिवाइड करेंगे ये देख लेते हैं। देखिए इधर हम आ जाएंगे और यहाँ पे देखिए इनर सेक्शन है। इनर सेक्शन डिवाइड करने के लिए हम इसको लाएंगे, इधर ड्रैग एंड ड्रॉप कर देंगे। ये देखिए ये दो पार्ट में डिवाइड हो गया, ठीक है। इसके बाद आप देख पा रहे होंगे इसके नीचे भी दो सेक्शन बना हुआ है। तो सेम प्रोसेस करना है हमको, इसको फिर से यहाँ से ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे हम इनर सेक्शन को और यहाँ पे ला करके यहाँ पे हम इसको छोड़ेंगे। देखिए ये यहाँ पे चार सेक्शन क्रिएट हो गया। इस तरीके से जो है सेक्शन क्रिएट कर सकते हैं। ये तो हो गया नीचे का पार्ट, ये नीचे का पार्ट ये हम क्रिएट कर दिए। ये बट ये हेडिंग अभी हम क्रिएट नहीं किए हैं, तो इसके लिए भी हमको हेडिंग क्रिएट करना है। तो ये हम क्या करेंगे, ऊपर ही इसके ऊपर ही हेडिंग क्रिएट करना है। तो प्लस पे हम क्लिक कर दे रहे हैं, फिर से यहाँ प्लस पे क्लिक किए और यहाँ पे जो है हेडिंग के लिए हमको मतलब एक ही सेक्शन चाहिए होगा। तो यहाँ पे एक सेक्शन यहाँ से हम सेलेक्ट कर लेते हैं और यहाँ पे एक हेडिंग ला करके इधर हम डाल देंगे। यहाँ से हेडिंग ड्रैग एंड ड्रॉप किए, इधर ला करके दे दिए। और यहाँ पे जो है जो हेडिंग है हमारा वो हम यहाँ से कॉपी कर लेते हैं और इधर ला करके हम पेस्ट कर देंगे और इसको सेंटर अलाइन कर देंगे। देखिए यहाँ पे आ चुका है। इसके बाद क्या करना है, देखिए इसके नीचे एक और टेक्स्ट है तो ये भी हमको डालना है। तो इसके लिए क्या करेंगे, हम Elementor में आएंगे और यहाँ पे जो है ये देखिए टेक्स्ट एडिटर, इसको लाएंगे और इसके नीचे ला करके यहाँ पे हम छोड़ रहे हैं। यहाँ पे ये टेक्स्ट आ गया, ये टेक्स्ट हम कॉपी कर लेते हैं इधर से।
देखिए यहाँ से टेक्स्ट हम कॉपी कर लिए और इसमें ला करके इधर हम पेस्ट कर देंगे। और इसको जो है हमको स्टाइल में जा करके इसको सेंटर अलाइन कर देना है हमको। स्टाइल में आएंगे, यहाँ पे सेंटर अलाइन का ऑप्शन मिल जाएगा, इधर से हम सेंटर, सेंटर अलाइन कर दिए। बट इसके बीच में आपको थोड़ा सा गैप दिख रहा होगा, तो इसको हमको ऊपर करना होगा। ऊपर करने के लिए इसको हम अनचेक कर दिए और यहाँ से जो है टॉप से हमको माइनस में चाहिए ट्वेंटी, ट्वेंटी डाल दिए, ये ऊपर आ गया। ट्वेंटी थोड़ा सा ज़्यादा हो रहा है, हम टेन डाल देते हैं। देखिए ये ऊपर आ चुका है। इसके बाद आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे ये लाइन है, ये लाइन कैसे डालेंगे तो फिर सेम वही प्रोसेस है अपने पास। ये, ये डिवाइडर ले जाएंगे और इधर ला करके डिवाइडर को इसके नीचे, इसके नीचे छोड़ेंगे हम। यहाँ पे जो डिवाइडर आ जाएगा इसको सेंटर लाइन कर देंगे और यहाँ से इसका साइज़ जो है वो हम साइज़ देख लेंगे, अपने हिसाब से रख देंगे। और इसको भी ऊपर करना पड़ेगा हमको, तो इसको हम फिर से यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ से जो है टॉप से हम कितना माइनस फोर्टी या थर्टी का डाल सकते हैं, थर्टी हम डाल देते हैं। थर्टी में स्पेस है, फोर्टी डाल दिए। देखिए ये यहाँ पे आ चुका है। इसको हम अपडेट करके एक बार चेक कर लेते हैं। देखिए यहाँ से हम रिफ्रेश कर रहे हैं इसको। देखिए यहाँ पे जो है ये सेक्शन हमारा क्रिएट हो चुका है। बट यहाँ देख रहे होंगे ऊपर में ये बटन के साथ ज़्यादा मतलब बीच में गैप नहीं है, तो हमको गैप थोड़ा सा डालना चाहिए यहाँ पे। तो ये हम क्या करेंगे, इसको सेलेक्ट कर लेंगे और यहाँ सेटिंग में आएंगे और इसको फिर से अनचेक कर देना है हमको। और यहाँ से टॉप से जो है हम गैप डाल देंगे, कितना का, ट्वेंटी का डाल देते हैं। देखिए ट्वेंटी या थर्टी डाल सकते हैं, थर्टी हम डाल दिए। इसको अपडेट कर देंगे। अपडेट कर देने के बाद फिर से हम चेक कर लेते हैं गैप यहाँ पे आ रहा है या नहीं आ रहा है प्रॉपर। देखिए यहाँ पे जो है गैप यहाँ पे आ चुका है। तो इस तरीके से आप कर सकते हैं। इसका कलर वगैरह चेंज करना है तो वो, वो तो आपको हम पहले बता ही चुके हैं कैसे कलर वगैरह चेंज करते हैं, इसका कलर कैसे चेंज करेंगे, ये सब आपको पता ही है। अब क्या करेंगे, इसमें इमेज डालना है हमको। तो देखिए आ जाते हैं इधर। ये सेक्शन आपको क्लियर हो गया होगा, ये सेक्शन कैसे क्रिएट करते हैं यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। इस सेक्शन को क्रिएट करना मेन तो यही है, बाकी तो सब ईजी है। इसमें क्या करेंगे, हम इमेज डालेंगे। इस वाले सेक्शन में यहाँ पे हम इसको क्लिक कर रहे हैं, यहाँ पे इमेज का सेक्शन आ गया, चूज इमेज यहाँ पे है। तो इसमें देख लेते हैं कौन सा इमेज लगा हुआ है। देखिए यहाँ पे ये इमेज पासपोर्ट का इमेज लगा हुआ है, तीन पासपोर्ट है यहाँ पे। तो इसको हम इस इमेज को अपलोड करेंगे। यहाँ पे चूज इमेज पे क्लिक करेंगे, अपलोड फाइल में जाते हैं, सेलेक्ट फाइल पे क्लिक करेंगे और डेस्कटॉप पे जो हमारा इमेज होगा कहीं पे रखा हुआ वो हम सेलेक्ट कर लेते हैं। ये देखिए यहाँ पे हमारा इमेज शो कर रहा है, इसको हम यहाँ से इसको अपलोड कर देंगे।
देखिए यहाँ पर जो है हमारा इमेज अपलोड हो चुका है। यहाँ पे इंसर्ट मीडिया पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे हमारा इमेज जो है वो आ चुका है। और इमेज के ऊपर देख रहे होंगे यहाँ पे स्पेस है, नीचे भी स्पेस है, ये चीज़ें भी हमको डालना है। तो हम देखेंगे पहले यहाँ पे जो है ये कंटेंट हम डाल देते हैं, ये कंटेंट कैसे डालेंगे, ठीक है। तो फिर हम यहाँ पे हेडिंग का ले लेते हैं, एक हेडिंग यहाँ पे डाल देंगे, इसके अंदर हेडिंग डाल दिए, ठीक है। इसके बाद जो हेडिंग का कंटेंट है वो हम कॉपी कर लेते हैं और इसमें हम हेडिंग का कंटेंट जो है वो हम दे दिए, ठीक है। बट ये देख रहे होंगे काफ़ी ज़्यादा मतलब लार्ज हो गया है, ये देखने में अच्छा नहीं लग रहा है। तो इस केस में क्या करेंगे, ये जो है हेडिंग इसका जो है ये H one H two H three tag होता है। अगर आप एच टी एम एल का नॉलेज होगा आपको, आप जानते होंगे H one H two H three tag क्या होता है, एच सिक्स तक होता है, वो टैग होता है हेडिंग टैग। तो इसका हम वही यहाँ पे यूज करेंगे। इसमें देखिए यहाँ पे एच टू अभी सेलेक्ट है, इसको हम एच फाइव यहाँ पे सेलेक्ट कर लेते हैं। देखिए एच फाइव सेलेक्ट करते हैं, ये छोटा सा यहाँ पे शो करने लगा। इसको यहाँ से अपडेट करके हम देख लेते हैं किस तरीके से शो कर रहा है। यहाँ पे हम रिफ्रेश कर रहे हैं, देखिए ये बहुत छोटा हो गया, यहाँ पे थोड़ा सा इससे ज़्यादा बड़ा है ये आई थिंक। तो इसको थोड़ा सा हम अभी कौन सा टैग हम रखे हैं, एच फाइव रखे हैं, इसको हम एच फोर कर लेते हैं। देखिए एच फोर कर लिए, ठीक है। अब क्या करेंगे हम इसको नीचे जो कंटेंट है ये कंटेंट हमको कॉपी पेस्ट करना है। तो इसके लिए क्या करेंगे, यहाँ से हम कॉपी कर लिए हैं, उसके बाद इसके नीचे हम लगाएंगे इसमें टेक्स्ट का, टेक्स्ट एडिटर लाएंगे और इसी के नीचे इसके अंदर इस बॉक्स के अंदर ला करके इसको हम छोड़ रहे हैं। यहाँ पे जो टेक्स्ट है ये हम डाल देंगे, ये टेक्स्ट डाल दिए। ये सेक्शन देखिए हमारा यहाँ पे बन चुका है। अब क्या करेंगे, सेम सेकंड वाले में हमको करना है, यहाँ पे हेडिंग लाएंगे, इधर हम हेडिंग को डाल देंगे और यहाँ से जो है एच कितना फाइव हमने सेलेक्ट किया था, एच फाइव सेलेक्ट कर लेंगे और यहाँ पे हेडिंग जो हमारा है वो हम कॉपी कर लेते हैं और इधर हम हेडिंग के अंदर पेस्ट कर देंगे। सेम प्रोसेस हमको करना है, नीचे टेक्स्ट एडिटर लेकर के जाएंगे और यहाँ पे हम ड्रैग एंड ड्रॉप कर देंगे टेक्स्ट एडिटर को और जो हमारा कंटेंट है इधर से हम ला करके इधर कॉपी कर देते हैं, कॉपी करके इधर हम पेस्ट कर दिए। तो इस तरीके से है ये सेक्शन बनेगा, बहुत ही ईजी है, आप खुद भी क्रिएट कर सकते हैं, बट अभी हम इसको भी बना करके दिखाई देते हैं आपको। ये हेडिंग डाल दिए इधर हम, इसके बाद जो हेडिंग का कंटेंट है इधर से लो हम कॉपी कर लेते हैं, इधर ला करके हम पेस्ट कर दिए। इसका एच फाइव हम सेलेक्ट कर लेते हैं, इधर से हम टेक्स्ट एडिटर को ले लेंगे और इधर ला करके ड्रैग एंड ड्रॉप कर देंगे। टेक्स्ट एडिटर भी आ गया हमारा। इसके बाद क्या करेंगे, इसका कंटेंट जो है वो कॉपी कर लेंगे हम।
कंटेंट कॉपी कर लिए और इधर ला करके हम इसको पेस्ट कर देंगे। देखिए यहाँ पे कंटेंट भी हमारा आ चुका है। सेम प्रोसेस हमको इस सेक्शन में करना होगा। हेडिंग फिर से इधर हम ड्रैग एंड ड्रॉप किए। यहाँ पे जो है इसमें एच फाइव टैग हम सेलेक्ट कर लेंगे। एच फाइव सेलेक्ट कर लिए। इधर से हेडिंग हम ले लेते हैं, हेडिंग कॉपी किए और इधर हम पेस्ट कर रहे हैं इसको। पेस्ट हो गया। उसके बाद हम क्या करेंगे, हम टेक्स्ट एडिटर इधर से ले लेते हैं। फिर इसमें हम ड्रैग एंड ड्रॉप कर दिए टेक्स्ट एडिटर। इधर से कंटेंट कॉपी कर रहे हैं हम, कंटेंट कॉपी कर लिए। इधर जा कर के हम कंट्रोल we से इधर हम पेस्ट कर दिए। देखिए इस तरीके से आ गया। इसको हम एक बार अपडेट करके देख लेते हैं ये लुक वाइज कैसा शो कर रहा है हमको। देखिए इसमें हम आकर के रिफ्रेश कर रहे हैं। देखिए इस तरीके से जो है ये प्रॉपर जो है वो शो कर रहा है जैसा हमको इसमें शो कर रहा था। ठीक है, बिल्कुल वैसा ही शो कर रहा है, बट इमेज में थोड़ा सा इशू दिख रहा होगा, ऊपर स्पेस है नीचे स्पेस है, तो ये हमको यहाँ पे प्रॉपर नहीं दिख रहा है। तो ऊपर हमको क्या करना होगा, स्पेस डाल देना होगा। स्पेस डालने के लिए आपको पता ही है क्या करेंगे, इधर से हम ये स्पेसर को हम यूज करेंगे, इधर से ला करके इसके ऊपर हम डाल देंगे। देखिए यहाँ पे फिफ्टी है, फिफ्टी रहने देते हैं, एक बार चेक कर लेते हैं कितना स्पेस है, कैसा लुक वाइज सही लग रहा है कि नहीं। अपडेट कर दिए हैं, इधर से हम एक बार रिफ्रेश कर देते हैं। देखिए ये नीचे आ चुका है। देखिए ऊपर भी स्पेस है, नीचे भी स्पेस दिख रहा है, तो ये प्रॉपर दिख रहा है, इसमें कोई भी इशू नहीं है। तो ये सेक्शन आपने देख लिया, ये जो सेक्शन है ये सेक्शन कैसे आप क्रिएट कर सकते हैं अपने वेबसाइट के लिए Elementor की हेल्प से, ये आपने देख लिया। अब हम देखेंगे नेक्स्ट सेक्शन जो है इसका, ये सेक्शन, ये क्लाइंट का सेक्शन कैसे लगाएंगे ये हम देखेंगे। देखते हैं इस सेक्शन को कैसे क्रिएट करेंगे क्लाइंट वाले सेक्शन को। तो आ जाइए Elementor में आ जाते हैं और पहले हम देख लेते हैं यहाँ पे क्या क्या करना होगा आपको। सबसे पहले तो एक हेडिंग है, यहाँ पे हेडिंग डला हुआ है, उसके नीचे एक टेक्स्ट एडिटर डला हुआ है यहाँ पे, और ये तीन सेक्शन में हमको क्रिएट करना होगा और इधर इमेज भी डला हुआ है। चलिए देखते हैं इसको कैसे करेंगे हम। इसमें आने के बाद यहाँ पे देखिए फिर से हम प्लस पे क्लिक कर रहे हैं और यहाँ पे एक सेक्शन ऊपर हमको चाहिए होगा हेडिंग के लिए, तो यहाँ से इसको हम कॉपी कर लिए, इधर हेडिंग डाल देते हैं। यहाँ पे देखिए हमारा हेडिंग आ चुका है। इधर हम हेडिंग का कंटेंट कॉपी कर ले रहे हैं। देखिए यहाँ से ये हेडिंग हम कॉपी करके इधर पेस्ट कर दिए। यहाँ पेस्ट करने के बाद इसको हम सेंटर अलाइन कर देंगे। ठीक है, यहाँ सेंटर अलाइन हो चुका है। फिर इसके नीचे हमको टेक्स्ट एडिटर का यूज करना है, यहाँ पे टेक्स्ट एडिटर लाएंगे और इसके नीचे ही हम इसको छोड़ देते हैं। यहाँ पे टेक्स्ट आ चुका है, ये टेक्स्ट को हम यहाँ से कॉपी कर लेते हैं, जो भी टेक्स्ट है ये यहाँ से हम कॉपी कर लेंगे। कॉपी करने के बाद इधर हम पेस्ट कर दे रहे हैं। ये टेक्स्ट आ चुका है, इसको हम सेंटर में अलाइन कर देते हैं, स्टाइल में जाएंगे और सेंटर अलाइन कर देंगे। ठीक है, इसका कलर वगैरह चेंज करना है तो यहाँ से आप टेक्स्ट कलर जो है वो चेंज कर सकते हैं। ये आप जैसा कलर रखना चाह रहे हैं अपने हिसाब से कर सकते हैं, उसमें कोई भी इशू नहीं है। ठीक है, अब हम देखते हैं इसके नीचे का सेक्शन।
इसमें आपको तीन सेक्शन दिख रहा है, तो तीन सेक्शन के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे सबसे पहले तो थ्री सेक्शन चाहिए, तो यहाँ पे हम प्लस पे क्लिक कर रहे हैं। प्लस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे फिर हम प्लस पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे तीन सेक्शन इक्वली हमको चाहिए, तो यहाँ पे इस पे हम थ्री सेक्शन वाले पे क्लिक कर रहे हैं। यहाँ पे तीन सेक्शन हमारा बन चुका है। इसको हम एक बार अपडेट कर देते हैं यहाँ पे। और ये जो है यहाँ पे देखिए थोड़ा सा स्पेस भी दिख रहा है, हम इसको भी सही कर लेते हैं। पहले इस पर क्लिक कर रहे हैं, यहाँ पे एडवांस में आने के बाद यहाँ पे देखिए टॉप से जो है हम यहाँ पे माइनस में डाल देते हैं टेन। देखिए ऊपर आ चुका है। और यहाँ पे आई थिंक डिवाइडर भी लगा हुआ है, नहीं डिवाइडर नहीं लगा हुआ है, तो हम ऐसे ही रहने देंगे इसको। इसको हम अपडेट कर देते हैं, एक बार रिफ्रेश कर देते हैं इसको, रिफ्रेश करके देख लेते हैं। देखिए ये यहाँ पे ये हेडिंग का सेक्शन हमको बन चुका है। अब इस वाले सेक्शन में हमको कंटेंट को कैसे अरेंज करना है ये हम देख लेते हैं। इसमें हम क्या कर सकते हैं ऐसा बनाने के लिए, आइए इधर देख लेते हैं। यहाँ पे हम फिर से Elementor के होम पे आते हैं और यहाँ पे हम नीचे आएंगे, एक हमको ऑप्शन मिलेगा टेस्टिमोनियल का। नीचे हम स्क्रॉल कर रहे हैं, ये टेस्टिमोनियल क्रॉजल जो है ये हम यूज नहीं कर पाएंगे। ये अगर यूज करते तो क्या होता, जो हमारा ये क्लाइंट सेक्शन होगा वो मतलब स्लाइड करता, बट ये पेड के साथ आता है, ये फ्री में हमको नहीं मिलता है। इस कारण से हम अभी यहाँ पे इस तरीके से हम बनाएंगे। अगर आपके पास पेड होगा Elementor तो आप इसका भी यूज कर पाएंगे। अभी हम नीचे आते हैं, यहाँ पर कहीं टेस्टिमोनियल का हमको एक ऑप्शन मिलेगा। ये देखिए टेस्टिमोनियल का एक ऑप्शन मिल रहा है, इसको हम ड्रैग एंड ड्रॉप कर रहे हैं इधर। देखिए इस तरीके से ड्रैग एंड ड्रॉप कर दिए। सेम इधर भी हमको करना होगा। चलिए पहले हम क्या कर लेते हैं, इसको हम एडिट कर लेते हैं, उसके बाद हम देखते हैं सेकंड वाले में क्या करेंगे। ठीक है, इसको एडिट करने के लिए ऊपर देखिए हमको क्या है, यहाँ पे ये कंटेंट है, ये कंटेंट हम कॉपी कर ले रहे हैं। कंटेंट कॉपी करने के बाद इधर हम पेस्ट कर दे रहे हैं। ये कंटेंट आ चुका। तो ये कंटेंट आने के बाद हमको क्या करना है, इसमें आप देख रहे होंगे यहाँ पे इमेज लगा हुआ है और ये नीचे जो है क्लाइंट का नेम और क्लाइंट का जो भी डिजिग्नेशन है वो डला हुआ है। तो ये हम यहाँ पे डालेंगे, तो ये इमेज हमको डालना है। और यहाँ पे एक चीज़ और देखिए, यहाँ पे जो है ये ऊपर है, ये नीचे है, बट यहाँ पे जब हम देखेंगे तो यहाँ पे देखिए ये लेफ्ट साइड में है और राइट साइड में यहाँ पे ये नेम है। तो ये हम कैसे कर सकते हैं ये भी अभी हम देख लेते हैं। इसको भी सही करेंगे हम पहले। चलिए अब देख लेते हैं इसको कैसे हम ये नीचे करेंगे। जैसे इसमें नीचे है तो यहाँ पे आ जाइए और यहाँ पे देखिए यहाँ पे ये साइड सेलेक्ट किया हुआ है, इसको हम क्या करेंगे यहाँ से टॉप कर देंगे। देखिए इस तरीके से यहाँ पे ये इमेज जो है ये टॉप पे आ जाएगा और ये जो है ये नीचे आ जाएगा। तो ऐसे आपको इसको करना है। अभी क्या कर रहे हैं हम, इसमें इमेज डालेंगे। तो इमेज डालने के लिए यहाँ से चूज इमेज पे क्लिक करेंगे और हम यहाँ पे इमेज अपलोड करेंगे, सेलेक्ट फाइल करेंगे, डेस्कटॉप से हम इमेज अपलोड कर दे रहे हैं यहाँ पे।
देखिए ये इमेज हम यहाँ पे अपलोड कर दिए और यहाँ पे इंसर्ट मीडिया पे हम क्लिक कर देंगे। यहाँ पे जो है ये इमेज आ चुका है। अब क्या करेंगे, यहाँ पे नेम डालना है हमको, तो नेम जो है ये नेम भी हम यहाँ से कॉपी कर लेते हैं या जो भी नेम है वो डाल देंगे। ठीक है, इधर हम नेम के सेक्शन में आएंगे, यहाँ पे यहाँ पे नेम जो है वो हम डाल देंगे। ठीक है, ये नेम यहाँ पे आ चुका है। एक्चुअली ये भी यहाँ पे एक्सपोर्टर जो है डिजिग्नेशन ये भी यहाँ पे कॉपी हो चुका है, इसको हम यहाँ से कट कर लेते हैं। यहाँ पे जो टाइटल आपको दिख रहा है इसमें हम यहाँ पे डिजिग्नेशन जो है ये हम इसमें पेस्ट कर देंगे। देखिए ये यहाँ पे बन चुका है। तो इस तरीके से आप इसको क्रिएट कर पाएंगे। अभी हम सेकंड वाला भी आपको दिखा देते हैं। सेकंड वाले में भी टेस्टिमोनियल का सेक्शन हम लाएंगे। देखिए हम सर्च कर लिए ऊपर से और इधर इधर हम पेस्ट कर देंगे इसको। ये आ चुका। फिर से इसको हमको यहाँ पे इसको इस पर क्लिक करेंगे और टॉप यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे, इस तरीके से आ जाएगा। यहाँ पे सेकंड वाला जो है ये कंटेंट जो है ये हम कॉपी कर लेते हैं। इधर कॉपी करने के बाद इसमें हम पेस्ट कर देते हैं। देखिए इधर हम पेस्ट कर दिए और यहाँ पे इमेज हम डाल देंगे। देख लेते हैं कौन सा इमेज है, ये इमेज है। यहाँ पे हम इमेज लगा देते हैं, सेलेक्ट फाइल, इमेज सेलेक्ट करके इधर हम इमेज लगा दिए। यहाँ पे इंसर्ट मीडिया पे क्लिक कर दिए, इमेज यहाँ पे आ गया। इसका नेम वगैरह हम चेंज करना चाहें तो वो हम कर सकते हैं। ये तो आपको समझ में आ ही गया होगा कैसे कर सकते हैं। यहाँ से हम कॉपी कर लिए और इधर जो है यहाँ पे नेम वाले सेक्शन में आकर के नेम हम पेस्ट कर देंगे। उसके बाद डिजिग्नेशन जो है वो भी हम यहाँ से कॉपी कर लेते हैं। कॉपी करके यहाँ पे टाइटल वाले सेक्शन में इधर हम पेस्ट कर देंगे। ये आ चुका है। सेम थर्ड वाले सेक्शन में करना है कि आप ये भी ऐसा काम कर सकते हैं, बार बार इतना आपको करना डिफिकल्ट लगता होगा तो आप ऐसा भी कर सकते हैं। एक हम ट्रिक बता देते हैं आप क्या करेंगे। यहाँ पे ये जैसे बन चुका है सेक्शन, आप क्या करेंगे इस पर क्लिक करके ना इसको कॉपी भी कर सकते हैं। हम यहाँ से कॉपी कर लिए और इस वाले सेक्शन में आकर के इधर हम क्लिक करके राइट क्लिक करके फिर हम पेस्ट भी कर सकते हैं। तो देखिए ये यहाँ पे हमारा टाइम बच गया है। इसको मतलब ऊपर नीचे जो कर रहे थे ये हमारा टाइम बच जाता है। तो जब ये आप एक्सपीरियंस के साथ, जब आपका एक्सपीरियंस होगा करते करते तो ये चीज़ें आपको पता चलेगा। तो टाइम जो है ऐसा बचा सकते हैं अपना। ये तो हम सिखाने के पर्पज़ से आपको कर करके हम दिखा रहे थे। अब क्या करेंगे, इसमें इमेज चेंज कर देंगे तो सीधा हम यहाँ पे इमेज पे आएंगे और इमेज सेलेक्ट करेंगे। इससे क्या होगा, हमारा टाइम जो है वो मतलब कि काफ़ी ज़्यादा बचेगा। यहाँ पे हम आगे इसको सेलेक्ट कर लिए, इधर हम ओपन पे क्लिक किए, इधर हमारा इमेज आ जाएगा। ठीक है, इंसर्ट कर देंगे, यहाँ पे आ गया। कंटेंट चेंज करना है, कंटेंट भी यहाँ से हम कॉपी कर लेंगे। कंटेंट कॉपी करके इधर हम पेस्ट कर देंगे। तो बार बार जो हम टॉगल को इधर पेस्ट कर रहे थे ना, उससे हमारा टाइम बच गया। यहाँ पे नेम हम कॉपी कर लेंगे, ये यहाँ पे डिजिग्नेशन भी आ गया, इसको कट कर लेते हैं इधर से और इसमें हम पेस्ट कर देंगे। देखिए ये यहाँ पे आ चुका है, ठीक है। इसको हम अपडेट कर देते हैं और यहाँ पे हम एक बार रिफ्रेश कर देते हैं, इसको देख लेते हैं कैसा दिख रहा है। देखिए इस तरीके से दिख रहा है, बट यहाँ पे आप देखेंगे यहाँ पे कलर हमारा डिफरेंट है, तो ये कलर भी आप डाल सकते हैं। इसके लिए color code तो आपको चाहिए होगा। अभी color code क्या है हमारा, तो वो color code हम कॉपी कर लेते हैं पहले। एक्चुअली हमको color code याद नहीं रहता इसका, इधर से हम color code कॉपी कर लेते हैं। आप color code याद रख सकते हैं जो भी आपका color code है। यहाँ से हम कॉपी कर लिए हैं, नीचे आ रहे हैं और इस वाले सेक्शन में हम यहाँ पे क्लिक करेंगे और इसमें स्टाइल में आ जाएंगे। स्टाइल में आने के बाद यहाँ पे बैकग्राउंड टैब पे यहाँ पे क्लासिक पे क्लिक करते हैं, आपको ऑप्शन दिख जाएगा color code डालने का। इधर हम ला करके इधर कलर, color code हम पेस्ट कर देंगे। देखिए यहाँ पे color code जो है हमारा आ चुका है। सेम हम इस वाले सेक्शन में करेंगे, color code हमारा कॉपी ही है। ओके, स्टाइल में आना है हमको और यहाँ पे क्लिक करेंगे क्लासिक पे, यहाँ पे हमारा color code का ऑप्शन मिल जाएगा, इधर हम पेस्ट कर देंगे। देखिए ये color code आ चुका है, ठीक है। यहाँ पे देखिए अब इशू क्या आ रहा है, यहाँ पे ये जो है यहाँ पे स्पेस नहीं है ऊपर, बट यहाँ पे देखिए यहाँ पे स्पेस था हमारे पास, तो ये कैसे करेंगे, स्पेस यहाँ पे हम डाल देंगे, बस हो जाएगा, सिंपल सा है। यहाँ पे स्पेसर है, ऊपर ला करके इसके ऊपर डाल देंगे। यहाँ पे जितना का स्पेस डालना है उतना हम डाल देते हैं, यहाँ पे थर्टी डाल देते हैं। देखिए ऊपर स्पेस आ चुका, बट यहाँ पे जो है कंटेंट विजिबिलिटी का इशू है, इसको हमको व्हाइट करना होगा, ठीक है। इसको हम व्हाइट भी कर लेंगे, स्टाइल में आएंगे, टेक्स्ट कलर यहाँ से हम ये एफ एफ जो है इसको हम सेलेक्ट कर लेंगे, ये वाइट हो गया। इसको भी हम वाइट कर सकते हैं, स्टाइल में आ जाएंगे और इधर से टेक्स्ट कलर में आकर के यहाँ पे हम वाइट कर देंगे। देखिए इसमें भी हमको टेक्स्ट कलर वाइट करना होगा, स्टाइल में आएंगे, यहाँ पे टेक्स्ट कलर जो है इसे यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे और इधर आकर के वाइट कर देंगे। देखिए टेक्स्ट कलर हमारा वाइट हो चुका है। सेम इसमें भी करेंगे, स्टाइल में आएंगे, यहाँ से टेक्स्ट कलर जो है ये यहाँ पे सेलेक्ट करके इसको हम वाइट कर देंगे। इधर भी हम सेम प्रोसेस करेंगे। तो आई थिंक ये आपको समझ में आ गया होगा अब ये कैसे करते हैं, कोई भी रॉकेट साइंस नहीं है, बहुत ही आसानी से आप कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं इसका अगर कलर चेंज करना चाहें तो वो कैसे करेंगे। यहाँ भी देखिए, यहाँ भी हम कलर चेंज कर रखे हैं, तो इसको हम कैसे करेंगे। अगेन देखिए यहाँ पे जो है इमेज का सेक्शन आपको दिख रहा है और नीचे नेम का सेक्शन दिख रहा है, यहाँ टाइटल का भी सेक्शन दिख रहा है। तो नेम पे हम क्लिक करेंगे और यहाँ पे टेक्स्ट कलर है, टेक्स्ट कलर पे इसमें हम डिफ़ॉल्ट वाले में आएंगे और यहाँ से जो है कलर वो हम सेलेक्ट कर ले रहे हैं। देखिए यहाँ पे कलर सेलेक्ट हो गया। सेम टाइटल वाले सेक्शन में भी आएंगे और यहाँ पे भी जो है ये कलर यहाँ से हम सेलेक्ट कर लेंगे वाइट। देखिए कितना ईजी है, आराम से हो गया। इसमें भी हम सेम प्रोसेस करेंगे, नेम में आएंगे और यहाँ से इमेज टेक्स्ट कलर जो है नेम का टेक्स्ट कलर ये यहाँ से हम सेलेक्ट कर ले रहे हैं। टाइटल में भी टेक्स्ट कलर हम सेलेक्ट कर लेंगे। इधर भी कर लेना है हमको।
टाइटल के अंदर भी आएंगे, यहाँ से टेक्स्ट कलर सेलेक्ट कर लेंगे। तो देखिए ये कितना इजी है, बहुत ही इजी वे में आप इसको कर सकते हैं। एक बार हम इसको रिफ्रेश कर देते हैं, देख लेते हैं कैसा दिख रहा है। देखिए ये जो है हमारा कलरफुल यहाँ पे दिख रहा है, बट एक और दिख, दिख रहा होगा आपको इशू, यहाँ पे जो है यहाँ पे गैप नहीं है, यहाँ पे थोड़ा सा गैप रखना पड़ेगा जैसे इसमें है। इसके लिए भी हम वही स्पेस का यूज करेंगे, यहाँ से जो है स्पेसर का यूज करेंगे, इधर ला करके हम इसको डाल दे रहे हैं। या दूसरा एक काम हम और कर सकते हैं इसके लिए, ऐसे करने से अच्छा है इसमें हमको सभी में डालना पड़ेगा इक्वली करने के लिए, तो हम इसको हम छोड़ देते हैं। दूसरा क्या करते हैं, हम एक सेक्शन ही हम क्रिएट कर देते हैं यहाँ पे, ठीक है। अब हम सेक्शन डाल देंगे, ये देखिए हम सेक्शन डाल दिए। यहाँ इसके अंदर जो है ये हम स्पेसर का हम यूज करेंगे, इधर हम डाल देंगे, देखिए इधर डाल दिए। और इसका जो है इसमें हम कितना, इसको हम थर्टी कर देते हैं, आई थिंक थर्टी सही रहेगा। थर्टी करने के बाद इसमें जो है इसको हम कलर दे देते हैं। क्या color code था हमारा, यहाँ पे देखिए color code हम कॉपी कर लेते हैं और इस वाले सेक्शन में हम इस कलर को हम डाल देंगे। स्टाइल में आना होगा, स्टाइल में आकर के यहाँ पे जो है हम इसका color code जो है इधर पेस्ट कर देंगे। देखिए ये ऐसे भी कर सकते हैं हम, इसको अपडेट कर दे रहे हैं हम, अपडेट हो गया। और इसको हम एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं। देखिए ये हो चुका है। इसलिए हम यहाँ पे एक नीचे डाल दिए यहाँ पे सेक्शन। उसका रीज़न ये है, जब इसको आप मोबाइल डिवाइस पे ओपन करेंगे और यहाँ पे जब अलग अलग स्पेसर डाल रखेंगे, तो मोबाइल डिवाइस पे ये थोड़ा सा देखने में इशू करेगा आपको, मतलब कहीं पे ज़्यादा स्पेस दिखेगा, कहीं पे कम स्पेस दिखेगा। इसलिए हम एक यहाँ पे सेक्शन ही बना दिए तो मोबाइल डिवाइस में इशू ना आए। उसका भी सोल्यूशन होता है, मोबाइल डिवाइस पे भी अगर रिस्पॉन्सिवनेस आपको बनाना है तो उसका भी सोल्यूशन होता है हमारे पास। उसके लिए क्या करते हैं, अगर आप कई बार ऐसा चाहते हैं जो कि यहाँ पे स्पेस डालते हैं वो स्पेस मोबाइल डिवाइस में शो नहीं करे, उसका भी हमारे पास सोल्यूशन है Elementor के अंदर। देखिए उसका सोल्यूशन क्या होता है हम बता देते हैं आपको। जैसे ये हम चाहते हैं ये मोबाइल डिवाइस में शो ना करे ये स्पेस, तो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद सेटिंग में आ जाते हैं। सेटिंग में आने के बाद नीचे आएंगे, यहाँ पर रिस्पॉन्सिवनेस का ये सेक्शन मिल गया हमको। और यहाँ पे देखिए hide on desktop, hide on tablet, hide on mobile. ये हाइड ऑन मोबाइल कर देंगे तो ये जो सेक्शन था ये मोबाइल पे हमारा नहीं दिखेगा। अभी हमको ये एक्चुअली नहीं करना है, इसको हम ऑफ कर देते हैं। तो इस तरीके से आप कर सकते हैं। अगर मोबाइल पे कोई इशू दिख रहा है, मोबाइल पे जब आप चेक करेंगे मोबाइल में इशू दिखेगा, तो इस तरीके से आप रिस्पॉन्सिवनेस का भी ध्यान रख सकते हैं। इसको हम अभी अपडेट कर देते हैं। तो ये सेक्शन जो है हमारा क्रिएट हो चुका है। अब नेक्स्ट सेक्शन क्या है यहाँ पे हमारा न्यूज़ सेक्शन का, तो हम देखेंगे न्यूज़ सेक्शन भी कैसे क्रिएट करेंगे। ये हम आने वाले नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे आपको कैसे क्रिएट करेंगे। तो आप जो है इस प्लेलिस्ट को फॉलो करते रहिए, आपको इसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा। इस न्यूज़ सेक्शन के बाद स्टेप बाय स्टेप हम देखेंगे जो अबाउट अस पेज कैसे क्रिएट करना है।
और ये फुटर सेक्शन जो है ये भी हमको क्रिएट करना है आगे, तो वो कैसे करेंगे। साथ में यहाँ पे कॉन्टैक्टर्स पेज वगैरह है, पेमेंट पेज है, ये कॉन्टैक्टर्स पेज भी आपको दिखा देते हैं। तो ये सारे जो है ये कैसे क्रिएट करेंगे आने वाले Video में आपको हम बताएंगे। आप इस प्लेलिस्ट को फॉलो करिए। अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो आशा करते हैं इस Video से आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। अगर ये Video आपके लिए हेल्पफुल हुआ है तो कृपया हमको कमेंट करके बताएं कि आपका कुछ क्वेश्चन है तो आप कमेंट सेक्शन में हमसे पूछ सकते हैं, हम जरूर आपके कमेंट का रिप्लाई करेंगे। Thank you so much.